हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका एक तरीके से नया चैप्टर है एल्कोहल ईथर फिनॉल में। एल्कोहल हम कंप्लीट कर चुके हैं, अब आज हम ईथर चैप्टर कंप्लीट करेंगे। वैसे पूरा का पूरा एक चैप्टर ही बोला जाता है, ईथर एक पार्ट है उसमें, आप इसको चैप्टर भी मान सकते हो। करें स्टार्ट। तो ईथर की कहानी आज हम कंप्लीट कर देंगे, ईथर आज, है ना। मेथड ऑफ प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज दोनों ही आज कवर हो जाएंगी। बहुत ही छोटा चैप्टर होता है एक तरीके से, ठीक है। सभी लोगों को बहुत बड़ा वाला welcome. और कहानी शुरू होती है यहां से। डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल सबसे पहला देखो जरा, एल्कोहल का डिहाइड्रेशन बेटा हमने पढ़ा था, एल्कोहल का डिहाइड्रेशन हमने पढ़ा था। क्या होता है, जैसे अगर मैं आपको एक रिएक्शन बताऊं, C H three C H two O H, ठीक है, इसका जब हम डिहाइड्रेशन कराते हैं कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ four के साथ, और ऐसा हम डेल्टा लिख देते थे, एक्चुअल में हीटिंग कराया करते थे। अब हम यहां पर स्पेसिफाई करेंगे कि अगर टेम्परेचर तुम्हारा 443 केल्विन है, अगर टेम्परेचर 443 केल्विन है, तब ये डिहाइड्रेशन होकर क्या दे देगा, अल्कीन बना देगा। क्या बना देगा, अल्कीन बना देगा। ठीक, कैसे बनाता है आपको मैकेनिज्म पता है। जैसे ये इथेनॉल था, एच टू एस ओ फोर क्या देता है बेटा, एच प्लस देता है। ये मैकेनिज्म हम पढ़ चुके हैं, ई वन एलिमिनेशन के थ्रू होता था। प्रोटोनेशन होगा पहले, क्या बनेगा, ओ एच टू प्लस बनेगा, वाटर निकलेगा, कार्बोकेटाइन बनेगा। और इस कार्बोकेटाइन को चेक करेंगे रीअरेंजमेंट हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं, इसके अल्फा से एच निकालकर अल्कीन बना देंगे। ठीक है, यही करते थे अपन इस प्रोसेस में। लेकिन अगर तुम्हारा टेम्परेचर 413 है, ठीक है, ये तो इसका फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड, अगर टेम्परेचर तुम्हारा 413 केल्विन है तो यहां पर एलिमिनेशन नहीं हो पाता है, ध्यान रखिएगा। अगर टेम्परेचर 413 केल्विन है तो आपका यहां पर बनेगा C H three C H two O C H two C H three, जिसको क्या बोलते हो, ईथर बोलते हो, मतलब ईथर बनेगा। आप कैसे, ध्यान से देखना, मैं आपको तरीका बता रहा हूं, फिर मैकेनिज्म अगले पेज में बता दूंगा। यह है मेरे पास एल्कोहल, ठीक है, एल्कोहल का एक मोल और लिख लो, दो मोल लिख लो आप, है ना, एल्कोहल के दो मोल लिख लो, और यहां से आप वाटर निकाल दो, ठीक है, तो आपका ईथर बन जाएगा यही। ठीक, तो एल्कोहल के दो मोल लिखकर वाटर निकालना है, कब, 413 केल्विन पर। इसको आप डायरेक्ट मेथड भी बोल सकते हो, डीएम। अब इसकी मैकेनिज्म बताता हूं क्या होती है, आराम से इसको नोट कर लो, ठीक है। अब मैकेनिज्म देखना इसकी क्या होती है। होता क्या है, मेरे पास है C H three C H two O H, ठीक है। अब इसका सबसे पहले प्रोटोनेशन होगा, ये तो हमें पता है, ठीक। तो प्रोटोनेशन होगा तो बनेगा C H three C H two O H two positive. अब यहाँ पर वाटर ना निकलकर, मतलब वाटर पहले ना निकलकर, जो दूसरा मोल है किसका, इथेनॉल का जो दूसरा मोल है उसमें जो न्यूक्लियोफिलिक एटम है वो क्या होगा, ऑक्सीजन होगा, है ना। तो ऑक्सीजन बेटा यहाँ अटैक करके इसको निकाल देता है, ठीक। क्या मैकेनिज्म बोलोगे, S N two, SN two mechanism होगी इसमें, ठीक है। तो ये अटैक करके इसको निकालेगा, मतलब C H three C H two O H plus C H two और क्या आएगा बड़ा, सी एच थ्री। अब ऑक्सीजन पर पॉजिटिव अनस्टेबल है सर, तो यहाँ से ये H plus को हटाकर ये बना देगा C H three C H two O C H two C H three, बन गया ईथर। तो ये मैकेनिज्म इसकी फॉलो होती है। डायरेक्ट करना है आपको, क्या करो, दो मोल लेकर वाटर निकाल दो, खत्म कहानी, ठीक है। बाकी मैकेनिज्म ये होती है। आगे बढ़े, चलो भाई अगली रिएक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है, विलियमसन ईथर सिंथेसिस। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ईथर की। क्या होता है विलियमसन ईथर सिंथेसिस में, आपको दिया जाता है न्यूक्लियोफाइल, जैसे R O minus N A plus, ये मेरे पास न्यूक्लियोफाइल है और इसकी रिएक्शन होती है आर एक्स के साथ, ठीक है। आप चाहो तो इसको ऐसा लिख लो, है ना, इस तरीके से आर एक्स, और इसकी रिएक्शन हो रही है R O minus N A plus. यहाँ चलो मैं डैश कर देता हूँ, अलग अलग ले लेता हूँ, है ना। ये आर, ये आर डैश मान लिया, अलग मान लिया। अब होता क्या है, ये जो आर डैश ओ नेगेटिव है ये दोनों काम कर सकता है। क्या, ये जो रिएजेंट है ये एज अ न्यूक्लियोफाइल भी काम कर सकता है और एज अ बेस भी काम कर सकता है। क्यों, एज अ बेस काम करेगा तो इसी का ही तो नाम अल्कोहलिक केओएच होता है, याद करो। तो ई टू मैकेनिज्म होगी, और अगर मैं एज अ न्यूक्लियोफाइल काम कराऊँगा तो एस एन टू मैकेनिज्म होगी, ध्यान रखना। अब वो डिपेंड करता है इस पर, अगर ये तुम्हारा आर एक्स, ध्यान सुनना, अगर आर एक्स वन डिग्री या टू डिग्री हुआ तब तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, ठीक, इसको मैं हटा देता हूँ, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। और अगर तुम्हारा, अगर तुम्हारा ऐसा हुआ, ऐसा हुआ कि ये थ्री डिग्री हुआ, ये थ्री डिग्री हुआ, तो ये एज अ बेस काम करेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, यहाँ मैकेनिज्म एस एन टू होगी और यहाँ मैकेनिज्म ई टू होगी, मतलब बीटा एलिमिनेशन। क्या है ये, ये लिखो या फिर अल्कोहलिक केओएच लिखो, बात बराबर है, ठीक है। मतलब अगर तुम्हारा, अगर तुम्हारा ये वन डिग्री टू डिग्री हुआ तो क्या करता है, एस एन टू करता है, और अगर ये तुम्हारा थ्री डिग्री हुआ तो एलिमिनेशन करता है, ठीक है। बड़ी सिंपल सी रिएक्शन है, लेकिन यूजुअली आपको जो अल्काइल हैलाइड दिया जाता है वो वन डिग्री दिया जाता है, मतलब एस एन टू रिएक्शन से चलना है। मतलब रेट ऑफ रिएक्शन या विलियमसन ईथर सिंथेसिस में रिएक्टिविटी पूछ ले, क्या reactivity, reactivity of R X in Williamson ether synthesis, तो क्या बोलोगे? 1 डिग्री वाला बहुत बेहतरीन रिएक्शन देता है, एस एन टू कराना है ना, रिएक्शन ही एस एन टू है। फिर 2 डिग्री आर एक्स और फिर क्या आएगा 3 डिग्री आर एक्स, ठीक है, बहुत कम होगी इसकी S N two, E two major होगी, है ना। तो ये कहानी है, ये हमें अप्लाई करना है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, मैं यहां पर आपको एग्जाम्पल लेके समझा भी देता हूं, समझना जरा एग्जाम्पल से क्या कहानी है इसकी। देखो अगर मैंने ऐसा ले लिया, ध्यान से देखना, सी एच थ्री एक्स और इसकी रिएक्शन करा रहा हूं मैं O minus N A plus, ठीक है। यहां जो आप ले रहे हो रिएजेंट, इसमें स्टेरिक हिंड्रेंस चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अल्काइल हैलाइड पर स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं होनी चाहिए। यहां तो आप कुछ भी कर लो, आप किसी भी टाइप का न्यूक्लियोफाइल ले सकते हो, लेकिन यहां पर आपकी स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं होनी चाहिए। मतलब ये क्या करेगा, ये ओ नेगेटिव इस पर अटैक करके इसको निकाल देगा, तो इसमें बन जाएगा आपका ओ और सी एच थ्री। लेकिन अगर मैं इसका उल्टा कर देता, अगर मैं उल्टा कर देता, मान लो मैं ऐसा कर देता, ध्यान से देखना, अगर मैं ऐसा लिख देता आपके सामने, तो अब इसमें सब्स्टिट्यूशन नहीं होगा, अब इसमें होगा बेटा एलिमिनेशन ई टू। यहां क्या हो रहा था, सब्स्टिट्यूशन। एलिमिनेशन जानते हो आप कैसे कराना होता है, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, कोई भी बीटा ले लो, तीनों सेम हैं। अगर अलग-अलग आते हैं तो हम वो बीटा लेते हैं जहां से अल्कीन स्टेबल बनती है। More stable alkene is the major product in E two elimination, है ना। तो ये अल्फा, ये बीटा, बीटा से क्या उड़ा दोगे, एच। एंटी एलिमिनेशन भी होता है ये, है ना, एंटी होता है ये, आप एंटी में दिखा के कर सकते हो। तो यहां क्या बनेगा, आइसोब्यूटीन बनेगी ऐसी। तो ध्यान रखना, अगर तुम्हारे पास अल्काइल हैलाइड 3 डिग्री आ गई तो 3 डिग्री के केस में तुम्हें क्या करना है, एलिमिनेशन करना है। और अगर 1 डिग्री है तो क्या करना है, सब्स्टिट्यूशन करना है। ये ध्यान रखना, आपको ऐसे मिलेंगे क्वेश्चन इसके, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ, यहां पर एक्स निकल रहा है, एक्स क्या है, लिविंग ग्रुप है ना, एक्स निकल रहा है, तो हम ऐसे कौन से अल्काइल हैलाइड हैं जो नहीं ले सकते, वो ये हैं। क्यों? क्योंकि पहला वाला देखो जरा, आरएफ, आरएफ क्यों लिया मैंने, ये बेटा पुअर लिविंग ग्रुप होता है, आरएफ में फ्लोराइड जो होता है वो पुअर लिविंग ग्रुप होता है, तो वो निकल नहीं पाता, तो ये विलियमसन ईथर सिंथेसिस नहीं देता है। अगर मैंने इस टाइप का ले लिया हैलाइड, तो यहां पर क्या है, ये जो हेलोजन है बेटा, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व है। क्या है यहां पर, रेजोनेंस। तो रेजोनेंस की वजह से ये नहीं निकल पाएगा, क्यों, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर, ठीक है। मतलब हर वो अल्काइल हैलाइड जो एस एन टू रिएक्शन नहीं देता वही लेना है आपको यहां पर। एक तरीके से सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ही तो है ये, है ना। यहां देखो इसका भी सेम यही रीजन है, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर। और ये तो तुम्हारा ब्रेड रूल है, ये कौन सा रूल है? ब्रेड्स रूल। मैंने बताया था ब्रेड्स रूल में ना तो एस एन वन होती है ना ही एस एन टू होती है, अगर ब्रिज हेडेड अल्काइल हैलाइड आपको सामने दी गई है, ठीक है। तो ये आप हैलाइड नहीं ले सकते हो अगर विलियमसन ईथर सिंथेसिस कराना है तो। कुछ सवाल हो जाए, सवाल करोगे मजा आ जाएगा, जीवन आपका एकदम बिल्कुल सही जा रहा है। चलो आ जाओ। Na delta acid, acid plus metal, salt plus H two, तो यहाँ बनेगा salt P H O minus Na plus. अब ये ओ माइनस अल्काइल हैलाइड क्या है, वन डिग्री है ना, सन टू दे देगा विलियमसन ईथर सिंथेसिस, तो क्या बनेगा P H O C H three, और इसका नाम है बेटा एनिसोल। क्या नाम है? एनिसोल। अगला बताना जरा, सोचो जरा, आपको ईथर बनानी है, क्या बनानी है? ईथर। कौन सी? ये वाली ईथर बनानी है, तो हम सॉल्ट और आरएक्स की क्या चॉइस लें कि ये ईथर बने। अब मुझे एक बात बताओ, तुम आरएक्स ब्रिज वाला तो नहीं ले सकते, मतलब अगर तुम्हें ऐसा दे दिया जाए कि सॉल्ट मैं ले लेता हूँ C H three O minus N A plus और आरएक्स में ये वाला पार्ट ले लेता हूँ, अगर आप ऐसा सोचते हो कि सर हम क्या ये ले सकते हैं, तो बेटा ये तो नहीं ले सकते। क्यों? अभी तो बताया मैंने ब्रेड रूल वाला, क्या ब्रिज हेडेड वाला पार्ट नहीं लेता, मतलब ये चॉइस तुम्हारी सरासर गलत है। अगर ये चॉइस नहीं तो दूसरी चॉइस क्या हो सकती है वो सुनो, एक ये चॉइस हो गई, दूसरी चॉइस क्या हो सकती है कि तुमने यहाँ पर लिया सी एच थ्री एक्स ले लिया और दूसरा पार्ट ये ले लिया इतना, ठीक है, तो दूसरा पार्ट तुमने ऐसा ले लिया, ये O minus N A plus, तो ये चलेगा तुम्हारा। क्यों? क्योंकि ब्रिज वाले कार्बन को ब्रेक ब्रेक नहीं करना, क्यों? ऑक्सीजन सीधा अटैक कर देगा, यहाँ पर एस एन टू रिएक्शन हो जाएगी, ब्रिज से कोई मतलब ही नहीं है, मतलब ये बन जाएगा, जब इसकी रिएक्शन कराओगे तो ये बन जाएगा। समझ गए बात को? मतलब ये नहीं ले सकते तुम, ये चॉइस तुम्हारी होनी चाहिए। क्यों? अल्काइल हैलाइड लेस हिंडर्ड मिलेगी, ये वाली अल्काइल हैलाइड तुम ले ही नहीं सकते, ब्रिज हेडेड है ये, है ना। चलें आगे, आओ जरा बताओ आंसर, बहुत सिंपल है यार, कितना आसान है, क्या बताऊँ। आर एस माइनस क्या करेगा, इधर अटैक करेगा। अब इसमें कहाँ अटैक करेगा, इस कार्बन पे, ठीक। अब आर एस माइनस क्या है, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, और ये है तुम्हारा टू डिग्री आर एक्स, क्या हो जाएगा यहाँ एस एन टू रिएक्शन। तो आर एस माइनस यहाँ अटैक करके, ठीक है, कहाँ अटैक करेगा आर एस माइनस, इस कार्बन पे अटैक करके, इस वाले कार्बन पे इस सी एल को हटा देगा। लेकिन रिएक्शन क्या है, ये एस एन टू है, एस एन टू है मतलब इन्वर्जन दिखाना पड़ेगा तुम्हें, तो कैसे दिखाओगे बेटा, इन्वर्जन दिखाओगे ऐसे ऐसे, और यहाँ जहाँ से सी एल निकल रहा है उसके अपोजिट एस आर जोड़ोगे, क्या जोड़ोगे, एस आर, और ये क्या आ जाएगा एच, ये एस आर जुड़ेगा ना, इसको कुछ मत करना, ये वैसे का वैसा ही है, देखो आर एस माइनस ने अटैक किया, सीएल निकल गया। एस एन टू है तो इन्वर्जन तो होगा ना, तो ऐसा दिखेगा आपको। अगला बताओ जरा, एनएओएच क्या है बेटा? Na plus O H minus base है, और यहाँ क्या मिल गया? एसिड। अरे बेटा सल्फर से जुड़ा एच एसिडिक होता है ना, बताया था आपको, कब का बता रखा है। तो ये पहले एसिड बेस रिएक्शन होगी, ठीक है, तो पहले तुम्हारा ऐसा बनेगा बीच में, लेकिन तुम ये आंसर नहीं दोगे, मैं बताता हूँ क्यों। देखो तुम्हें ऐसा दिखेगा पहले, क्यों? एसिड बेस होगी ना, S minus N A plus, ऐसा दिखेगा तुम्हें पहले, ठीक। लेकिन ये वाला इस कार्बन पर लीविंग ग्रुप मिल गया और यहाँ मिल गया न्यूक्लियोफाइल, एस एन एनजीपी लग जाएगी, ठीक है, या इंट्रामोलिकुलर विलियमसन ईथर सिंथेसिस बोल सकते हो, और ये थायो ईथर बनाएगा वैसे, है ना। तो ये अटैक करके इसको निकाल देगा, एक दो तीन चार पाँच की रिंग बन गई जिसमें सल्फर है, पाँच की रिंग जिसमें सल्फर है, ठीक है। देखो एक दो तीन चार पाँच की रिंग जिसमें सल्फर है, और सल्फर जिस कार्बन से जुड़ा है वहाँ मिथाइल है, सल्फर जिस कार्बन से जुड़ा है वहाँ मिथाइल है, और सल्फर जिस कार्बन से इस तरफ से जुड़ा है वहाँ भी मिथाइल है। ये आएगा आपका फाइनल आंसर। ये तो आप मन में सोचोगे, ये मन में सोचोगे कि पहले एसिड बेस होगी और एस नेगेटिव अटैक करके सीएल उड़ा देगा, पाँच मेंबर रिंग बनती है तो बन जाता ना, एस एन एनजीपी लग जाएगी। पहले एसिड बेस फिर S N NGP, neighbouring group participation, intramolecular Williamson ether synthesis बोल सकते हैं एक तरीके से। देखो डब्ल्यू ई एस कुछ नहीं है, एस एन टू ही रिएक्शन है, है ना, ज्यादा इसमें कुछ ऐसा नहीं कि अलग नाम से आ गई रिएक्शन अलग हो जाएगी, एस एन टू ही रिएक्शन है। आ जाओ जरा अगला, फ्रॉम पर एसिड, पर एसिड से भी तुम ईथर बना सकते हो, और ये किसके लिए होता है? फ्रॉम पर एसिड ये होता है आपका इपॉक्साइड बनाने के लिए, है ना, एक तरीके से साइक्लिक ईथर, ठीक है। ये स्पेशल रिएक्शन है फॉर साइक्लिक ईथर, और साइक्लिक ईथर में भी किसकी है? इपॉक्साइड की, ठीक है, इपॉक्साइड की। क्या होता है इसमें ध्यान से देखना, ये अल्कीन में पढ़ा चुका हूँ मैं आपको, बस एक बार याद दिला रहा हूँ। क्या मेरे पास कोई अल्कीन दी गई है, इस अल्कीन की रिएक्शन करानी है आर, कोई भी पर एसिड ले लो, बहुत सारे पर एसिड हमने वहाँ लिए थे, मैं ऐसा पर एसिड ले लेता हूँ R C O three H, metachloro perbenzoic acid भी ले सकते हो आप, है ना। तो आपको कौन सा वाला ओ निकालना है? ये वाला ओ निकालना होता है, ये। तो ये वाला ओ क्या करो, इस पाई बॉन्ड पर इसका इंसर्शन करा दो, पाई बॉन्ड पर, और जैसे ही तुम इंसर्शन कराओगे तो ये ऐसा दिखेगा इस तरीके से, ठीक है। ट्रांजिशन स्टेट के थ्रू मामला जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ पहला point, transition state is formed, वहाँ भी लिखा था मैंने, एक बार फिर से याद दिला रहा हूँ। ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म होती है। दूसरा सिन एडिशन होता है, क्या होता है? सिन एडिशन होता है, और रिएक्शन स्टीरियो स्पेसिफिक होती है, यहाँ लिख दिया मैंने। स्टीरियो स्पेसिफिक का मतलब क्या है? एक ही स्टीरियो आइसोमर बनता है। जैसे यहाँ ध्यान से देखो, अच्छा सिन एडिशन तो यहाँ लिख दिया, यहाँ मत लिखो, फिर ट्रांजिशन स्टेट लिख लो, है ना, यहाँ लिख दिया मैंने सिन एडिशन। देखना R C O three H में से आर सी ओ थ्री एच में से एक ओ निकल के इसको मिल जाएगा तो आपका ऐसा दिखेगा, ऐसा ऐसा ऐसा, और ये ऑक्सीजन सीधा सीधा जुड़ेगा ऐसा। मतलब अगर ये सिस है तो ये भी क्या बनेगा, सिस बनेगा। दो आइसोमर नहीं बन रहा है, सिर्फ एक ही स्टीरियो आइसोमर बन रहा है, इसलिए स्टीरियो स्पेसिफिक है। अगर ट्रांस है तो ऑक्सीजन तो सीधे सीधे जुड़ता है ना, तो आप क्या बोलोगे, ये ट्रांस बनेगा, ठीक है। मतलब सिस है तो सिस बनेगा, ट्रांस है तो ट्रांस बनेगा, दो आइसोमर नहीं बनेंगे यहाँ, एक ही स्टीरियो आइसोमर बन रहा है, या तो सिस बन रहा है इस वाले में, इसमें क्या बन रहा है, या तो ट्रांस बन रहा है ना। मतलब स्टीरियो स्पेसिफिक रिएक्शन है। स्टीरियो स्पेसिफिक समझ गए कैसे, दो आइसोमर से एक ही बने, दो आइसोमर होते हैं ना, जैसे ये दोनों आपस में आइसोमर है लेकिन बन एक ही रहा है, तो ये इंडिविजुअल रिएक्शन की बात कर रहा हूँ मैं, ये इंडिविजुअल रिएक्शन की, तो ये क्या है, स्टीरियो स्पेसिफिक रिएक्शन है, है ना। सिन एडिशन होता है सेम साइड से। आगे बढ़ते हैं, फ्रॉम हेलोहाइड्रिन, ये भी हम अल्कीन में पढ़ चुके हैं, याद करो, मैं आपको याद दिलाता हूँ। मेरे पास कोई अल्कीन दे रखी है, मान लो ये, ठीक है, तो इस अल्कीन की रिएक्शन मैं करा रहा हूँ ब्रोमीन वाटर के साथ, ठीक है, या एक काम करो एक्स टू ले लो तो सबके लिए वैलिड हो जाएगी। <laughs> यूजुअली ब्रोमीन क्लोरीन ही होते हैं। क्या करते थे इसमें, ये रिएजेंट, ये रिएजेंट आपस में रिएक्शन करके आपको देता है H O X, X plus और ओ एच माइनस, यही बनता है। ये वाला बॉन्ड ब्रेक कर लो इसके प्लस आई से, इस तरफ जाएँगे इलेक्ट्रॉन, क्यों ये ऐसे देंगे इलेक्ट्रॉन, तो ऐसा ब्रेक होगा, ये माइनस और ये प्लस, यही होगा। इसका प्लस इसके माइनस से, इसका माइनस इसके प्लस से, तो तुम्हें ऐसा दिखेगा इस तरीके से, क्योंकि ये क्या होता है, एंटी एडिशन होता है ऐसा। अब तुम इसकी रिएक्शन किसी भी या तो मेटल से करा दो या बेस से करा दो, या तो मेटल से या एनएओएच वगैरह बेस से करा दो, मतलब अल्टीमेटली एसिड बेस रिएक्शन करा दो। यहाँ पे देखो H plus O minus, तो यहाँ से जब एसिड बेस रिएक्शन होगी तो आपको बीच में ऐसा दिखेगा, आपको ये बनाना नहीं, बस मन में सोचना है कि पहले तुम्हें ऐसा दिखेगा और फिर ये O minus यहाँ पर अटैक करके इसको निकाल देगा, एस एन एन जी पी लग जाएगी, बन गया इपॉक्सी, बस खत्म। क्या लगेगा यहाँ पर, एस एन एन जी पी बोलोगे, ठीक है। ये मन में सोचोगे कि इसकी रिएक्शन पहले एसिड बेस होगी, फिर ओ नेगेटिव अटैक करके एक्स को हटा देगा। तो हेलोहाइड्रिन बना लो पहले और उसकी रिएक्शन मेटल से करा दो या कोई एसिड बेस रिएक्शन करा दो उसकी, अल्टीमेटली आपको ये एच निकलवाना है, है ना। समझे कहानी? आगे बढ़ते हैं प्रॉपर्टीज पर आगे, देखो कितनी जल्दी प्रॉपर्टीज पर आगे। मेथड ऑफ प्रिपरेशन समझ गए आप, एक बार फिर से देख लो, क्योंकि कई सारी रिएक्शन आप पीछे पढ़ चुके हो। जैसे ये आपके लिए नई रिएक्शन थी, सिर्फ ये वाली, ये तो आप पढ़ चुके हो कैसे करते हो डिहाइड्रेशन वगैरह, है ना। इसमें वाटर निकालना दो मोल लेकर, फिर डी, अच्छा ये तो वही है मैकेनिज्म है उसकी। ये विलियमसन ईथर सिंथेसिस, कोई नई रिएक्शन नहीं, एस एन टू ही है। अगर 1 डिग्री और 2 डिग्री आता है तो एस एन टू, 3 डिग्री तो ई टू करा देना, ठीक है। ये इसकी रिएक्टिविटी हो गई। ये कुछ मैंने क्वेश्चन करवा दिया आपको, ये आप विलियमसन ईथर सिंथेसिस में नहीं ले सकते। ये प्रैक्टिस हो गई आपकी, ये भी प्रैक्टिस हो गई। ये साइक्लिक ईथर बनाने के लिए पर एसिड वाली रिएक्शन, ठीक है, ये इसका दूसरा पार्ट मतलब हेलोहाइड्रिन से बनाने की। अब अपन चल रहे हैं प्रॉपर्टीज पे, ठीक है, अब ध्यान से देखना। Reaction with H X, usually आपको एच आई वगैरह दिया जाता है। एच आई की रिएक्शन बड़ी फेमस रिएक्शन होती है इसमें, तो एच आई वगैरह की रिएक्शन होती है। अपन जनरल रिएक्शन एच एक्स के लिए लिख रहे हैं, ध्यान से समझना अब इस बात को। अब ये ईथर की रिएक्शन है, ठीक है, ध्यान से देखना। मेरे पास दिया हुआ है R one O R two, ध्यान से समझना, R one O R two, ठीक। इसकी रिएक्शन एच एक्स के साथ कराएँगे, नई रिएक्शन है आपके लिए, ध्यान से देखना, नई रिएक्शन है बिल्कुल, अभी तक पुरानी पीछे वाली तो सब रिपीट थी, ये नई रिएक्शन है ना। जब मैं इसकी रिएक्शन एच एक्स से कराऊँगा तो सबसे पहले एच एक्स टूटेगा, एच प्लस देगा और एक्स माइनस देगा। सबसे पहले कौन आएगा? एच प्लस आएगा। किसके पास? ईथर के पास आएगा और बोलेगा मैं हूँ इलेक्ट्रोफाइल, तुम हो न्यूक्लियोफाइल, क्या बात है, है ना। तो ये बोलेगा अच्छा डायलॉग बाजी, चलो लोन पे ले लो, ले लो लोन पे लो, चलो देखो ऐसा दिखेगा R one O H plus और are to, ये है एच एक्स, ध्यान सुनना ऐसा है। अब यहाँ पर बॉन्ड टूटना है, कौन सा बॉन्ड टूटना है? या तो ये वाला बॉन्ड टूटना है या ये वाला बॉन्ड टूटना है। अब ये डिपेंड करता है कि कौन सा बॉन्ड तोड़ो, उसके लिए आपको कुछ पॉइंट पता होने चाहिए। या तो ये बॉन्ड टूटेगा या ये बॉन्ड टूटेगा, ठीक है। अब उसके लिए बेटा क्या पॉइंट है आपके, यहाँ मैं लिख रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनको आपको याद ही रखना है ना। एम आई स्टार, क्या पॉइंट नंबर 1 ये कहता है कि इफ आर वन, ठीक है, आर वन वाला अल्काई और R two, if R one R two both 1 degree, ठीक है, comma 2 degree, R one R two दोनों 1 डिग्री और 2 डिग्री, तो mechanism is S N two, mechanism S N two होगी, है ना। आर वन आर टू तुम्हारे अगर 1 डिग्री 2 डिग्री है तो एस एन टू, ठीक है। और ये कौन से 1 degree, normal 1 degree 2 degree, यहां लिख दो नॉर्मल 1 डिग्री 2 डिग्री, मतलब विदाउट रेजोनेंस स्टेबलाइज, है ना। Point number 2, if any one is 3 degree, मतलब आर वन आर टू में चूज कर रहे हैं, if any one is 3 degree comma resonance stabilised, दिख रहा है ये स्टेबलाइज्ड, हाँ ठीक है, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड, या एक काम करते हैं इसको थोड़ा सा इधर पीछे किसका लेते हैं, resonance stabilised 1 degree 2 degree, then mechanism is S N one. अब बात को थोड़ा ध्यान से समझना, गंभीरता में जा रहा है विषय अब इसका, ठीक है। अगर आर वन आर टू दोनों नॉर्मल 1 डिग्री नॉर्मल 2 डिग्री है, कोई भी यहां पर रेजोनेंस स्टेबिलिटी नहीं है, तो एस एन टू से जाना है। अब एस एन टू से जाओगे तो कैसे जाओगे, स्टेरिक हिंड्रेंस से करा लेना, जहां स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगी वहां अटैक करा लेना, ठीक। और अगर तुम्हारा if any one is 3 degree, मतलब आर वन आर टू, ये चेक करने पड़ेंगे तुम्हें, आर वन आर टू, अगर इनमें से आर वन आर टू में से कोई भी एक 3 डिग्री हो गया तो एस एन वन पाथ से जाओगे, कार्बोकेटाइन फॉर्मेशन करते हुए जाओगे। या रेजोनेंस स्टेबलाइज 1 डिग्री या 2 डिग्री हो गया तो भी एस एन वन पाथ से जाओगे। बात समझ में आई क्या करना है? ये दो पॉइंट महा इंपॉर्टेंट है, इसको तो बॉक्स में बंद करने का मन कर रहा है मेरा, इतने भयंकर इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं ये दोनों, इसी से ही आपकी कहानी चलेगी रिएक्शंस की, ठीक। पढ़ लो एक बार फिर से, अच्छे से पढ़ लो, एक बार नहीं दो बार पढ़ लो। आर वन आर टू अगर दोनों 1 डिग्री 2 डिग्री तो S N two, normal 1 degree normal 2 degree, resonance stabilise नहीं। अगर तुम्हारा 3 डिग्री या resonance stabilise 1 degree 2 degree cation बन रहा है तो आप एस एन वन पाथ से चलेंगे। मतलब बॉन्ड ये ब्रेक कराना है या ये, वो इस पर डिपेंड करता है, किस पर, ये जो दिख रहा है तुम्हें, इस पर डिपेंड करता है आर वन आर टू की कहानी क्या है, इस पर डिपेंड करता है आर वन आर टू पे बॉन्ड कौन सा तुम्हें तोड़ना है। अभी एग्जाम्पल से क्लियर समझ में आ जाएगा आपको, है ना। अभी बस कहानी सुनो जो मैं सुना रहा हूं आपको, ये क्लियर हुआ? चलो आगे बढ़े। अब इसके बाद क्या होगा वो अभी क्वेश्चन करके बताऊंगा, तो क्या होगा वो देखना। जैसे ये लिखा है, ठीक, इससे सब चीजें क्लियर हो जाएंगी आपकी। और इसके बाद एक एग्जांपल और बताऊंगा तो उससे तो भयंकर क्लियर। देखो, अगर तुम्हें कॉन्सेंट्रेटेड एच आई दिया है तो क्या करना है, सबसे पहला काम प्रोटोनेशन। तो तुम क्या करो, इसको प्रोटोनेट करके छोड़ दो, प्रोटोनेट करके छोड़ दो, ठीक है, 2 सेकंड के लिए छोड़ दो, ठीक है, छोड़ दिया। अब तुम ये सोचो कि कहीं मुझे दोनों तरफ में से कहीं भी एक जगह 3 डिग्री मिल रहा है क्या, सबसे पहले ये सोचो 3 डिग्री मिल रहा है क्या। देखो जरा, अगर मैं, अगर मैं ऐसे तोड़ दूं ऐसे तोड़ दूँ तो यहाँ क्या बनेगा? प्लस। ठीक, ध्यान से मैं इनको यहाँ साइड में कर लेता हूँ, इनको अभी बाद में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। पहले अपन मेन इसके बारे में बात कर रहे हैं, इसके बारे में, ठीक है, बाकी ये तो अभी अपन कर लेंगे। तो जब मैं इसकी रिएक्शन कराऊँगा तो सबसे पहला काम प्रोटोनेट कर दिया। कैसे? एक एक स्टेप से करेंगे अपन, ठीक है, आराम से करेंगे, ये थोड़ा ज्यादा जल्दी हो गया। सबसे पहला काम ये क्या देगा? H plus. ऐसे चलो, आराम से चलो। ये क्या देगा? H plus देगा। तो यहाँ पर H plus का अटैक करा दो। तो तुमने क्या करा दिया? H plus का अटैक करा दिया बेटा। ऐसा दिखेगा अटैक, हो गया अटैक, सही है बिल्कुल अटैक, कोई दिक्कत नहीं, ठीक भाई। अब तुम्हें सोचना है कि थ्री डिग्री बन रहा है क्या? यस, मुझे दिख रहा है उस तरफ थ्री डिग्री दिख रहा है, देखो। तो बॉन्ड तुम ऐसे तोड़ो तो अब तुम्हें क्या दिखेगा? अब तुम्हें दिखेगा ऐसा C H three O H और प्लस यहाँ पर सी प्लस और तीन मिथाइल, ये बना थ्री डिग्री कैटायन। बस इसी से क्या जोड़ दो आप? आई नेगेटिव, क्योंकि एच आई था ना, आई नेगेटिव, तो ये बन गया एम ई थ्री सी और इस पर आई। ये आएगा इसका फाइनल आंसर। ये हो गई इसकी कहानी। अगर तुम्हारे पास दूसरा वाला क्वेश्चन देखो, ये अगर एनहाइड्रस एच आई होता, एनहाइड्रस एच आई होता तो एनहाइड्रस में रिएक्शन एस एन टू पाथ से ही जाती है, क्योंकि एनहाइड्रस में सिर्फ एच आई है और एच प्लस और आई माइनस बनेगा और आई माइनस एक अच्छा न्यूक्लियोफाइल होता है, तो यहाँ पर एस एन टू जाएगा ऑलवेज, ठीक है। और ये ये रिएक्शन आपको रेयरली ही दिखेगी, यही दिखती है, मैक्सिमम क्वेश्चन इसी के ही होते हैं। लेकिन ये ध्यान रखना, अगर एनहाइड्रस हुआ तो एस एन टू पाथ से जाएगा, ठीक। मतलब आप इसको प्रोटोनेट कराओगे, ये क्या देगा? एनहाइड्रस एच आई भी तो एच प्लस देगा, तो ये बनाएगा C H three O H plus C M E M E M E. अब आई माइनस अटैक करेगा, एस एन टू से चलना है, अगर एस एन टू से चलना है बेटा तो अटैक वहाँ कराओगे जहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगी, तो इधर और इधर में कहाँ पर कम है स्टेरिक हिंड्रेंस? लेफ्ट साइड, तो आई माइनस इसके पास आएगा, बोलेगा खिसक लो खिसक लो, तो ये आ गया सी एच थ्री आई, है ना, आया मजा, plus M E three C और इस पर क्या आ गया ओ एच। कब? जब एनहाइड्रस एच आई होगा तब, ठीक है। ये कहानी हो गई इसकी। एनहाइड्रस में ये करना है, कॉन्सेंट्रेटेड एच आई लिखा या कभी-कभी कोल्ड कॉन्सेंट्रेटेड एच आई भी लिखते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये लिखा हो या कभी यहाँ पर कोल्ड करने तब भी कोई समस्या नहीं, सेम यही चलेगी, ठीक। इस वाले में ऑलवेज एस एन टू। अगला देखो जरा, कॉन्सेंट्रेटेड एच आई एक्सेस, काम करते हैं इसको हटा के यहाँ ऐसा कर लेते हैं।
कॉन्सेंट्रेटेड एच आई और किसमें, एक्सेस में रिएक्शन करानी है, ठीक है, एक्सेस में रिएक्शन है। अब मुझे एक बार बताओ, एक बार तो तुम करा ही चुके हो ना, ये एक बार तो तुम करा ही चुके हो, तो ये उठा लो यहाँ से, सेम यही पाथ जाएगा, है ना, तो ये उठाओ और ये उठाओ, क्या बनेगा यहाँ पर, C H three O H बनेगा और क्या बनेगा, M E three C I. ये एक बार के बाद बनेगा ना। अब यहाँ रुकना नहीं है, नहीं रुकना है मतलब आगे बढ़ना है, क्या बात है, चलते रहो। ये तो तुम्हारा आयोडाइड है, लेकिन एच आई क्या करेगा, इसके साथ रिएक्शन कर लेगा अल्कोहल जो बचा हुआ है, और यहाँ से क्या करोगे तुम, यहाँ से ये एच उठा लो और ये ओ एच उठा लो, ये ठीक, वाटर निकाल दो, दिख रहा वाटर, अरे वाह, वाटर निकाल दोगे तो क्या बन जाएगा, सी एच थ्री आई बन जाएगा। मतलब अगर एक्सेस दिया हुआ है तो दोनों ही आपको क्या बनाना है, आयोडाइड बनाना है। एक्सेस दिया है तो दोनों ही आयोडाइड बनाना है, कोई टेंशन नहीं, ठीक। तो जब तुम एक बार रिएक्शन कराते हो तब तो ये दोनों बना ही दो, ठीक, और उसके बाद फर्दर रिएक्शन कराओगे तो एक बार और आगे बढ़ा दो, जो अल्कोहल है उसको भी आयोडाइड में कन्वर्ट कर दो, ठीक। और अगर एक्सेस है तो उसका एक डायरेक्ट मेथड भी है, देखो जरा, दोनों ही आयोडाइड बन रहे हैं ना, तो चाहे एस एन वन कराओ चाहे एस एन टू कराओ, कोई फर्क पड़ेगा क्या आंसर पर? आंसर पर फर्क नहीं पड़ेगा, कॉन्सेप्चुअली तो चलो गलत हो जाएगा, लेकिन आंसर पर कोई फर्क पड़ेगा क्या अगर डायरेक्ट निकालना है तो नहीं पड़ेगा ना। क्यों बेटा, ये है, इसकी रिएक्शन एक्सेस में कराई तो तुम्हें आंसर फाइनल ये और ये देना है ना, मतलब दोनों ही आयोडाइड बनाना है। तो अगर तुम एक्सेस वाली रिएक्शन कराते हो तो तुम इसको और इसको तोड़ दो, कैसे, एच आई से, इधर आई दे दो, इधर एच दे दो, इधर एच दे दो, इधर आई दे दो, सुखी रहो। <laughs> है ना, आया मजा। अगर एक्सेस दिया जाए तब ऐसा कर सकते हो आप, ठीक है, लेकिन अगर वन मोल है तब तो तुम्हें देखना पड़ेगा ना, ये टूटेगा कि ये टूटेगा, है ना। चलो आगे बढ़े, अभी क्वेश्चन करेंगे तो और भी अपन ट्रिक से करते जाएँगे उसमें, ठीक है। ये अभी अपन बेसिक चीजें समझ रहे हैं अच्छे से, आगे बढ़ रहा हूँ मैं। अब आ जाओ इधर, ठीक है, रिएक्शन विद एच एक्स के ही क्वेश्चन हम कर रहे हैं, आ जाए, चलो बताना। अगर मेरे पास कॉन्सेंट्रेटेड एच आई दिया है, क्या दिया है, कॉन्सेंट्रेटेड एच आई दिया है मुझे। अच्छा, एक्सेस वाला एक काम करते हैं यार, एक्सेस वाला साइड में कर लेते हैं और इसको अलग से कर लेंगे अपन, ठीक है। पहले मैं इसको कर लेता हूँ, चलो शुरू करो। क्या देगा, एच प्लस देगा, कहाँ जाएगा, ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसको दे देगा। कैसा दिखेगा बेटा, ऐसा।
ऐसा दिखेगा, ठीक। अब देखो जरा लेफ्ट साइड देखो और राइट साइड देखो, कौन सा बॉन्ड टूटेगा? बेटा लेफ्ट साइड से तो बॉन्ड टूटेगा ही नहीं, पहली बात। क्यों? आप जरा ध्यान से देखो, यहां ऑक्सीजन के पास लोन पेयर था ना, तो ये रेजोनेंस कर रहा था। अगर ये रेजोनेंस तो ये partial double bond character already है, मतलब ये बॉन्ड तो नहीं टूटेगा, टूटेगा यही। और अगर यही टूटेगा तो सीधा आंसर, भाई ये तो लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है ना, तो ये तो नहीं टूटेगा, कौन सा टूटेगा? ये टूटेगा। और अगर ये तोड़ोगे तो इसको एच दे दो और इसको आई दे दो, सीधा आंसर लिख दो। लेकिन हम वाया मैकेनिज्म समझ रहे हैं, एक बार और समझ लो, मैं आपको डायरेक्ट भी लिखना सिखा रहा हूं साथ साथ, ठीक है। हम्म, ऐसा था। अब आई माइनस आएगा, कहां अटैक करेगा? इधर अटैक करेगा। क्यों? इधर तो आपका लोन पेयर रेजोनेंस पे था, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर था यहां पर, है ना। तो इस पर जो पीएच है ना, पीएच जो है वो ऐसा है, ठीक है, इस तरीके से ऐसा है ये, ठीक। तो आई माइनस कहां अप्रोच करेगा? यहां स्टेरिक हिंड्रेंस कम है ना, यहां स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा है, ठीक, इस तरीके से भी सोच सकते हो। चलो बताओ, जब ये इस पर अटैक करेगा तो ये टूटेगा, क्या बनेगा? पीएचओएच और plus C H three I is the final answer. अब इसको डायरेक्ट कैसे करना है? डायरेक्ट कैसे, देखो डीएम बता रहा हूं मैं आपको, direct method, PHOCH3, HI दिया है कॉन्सेंट्रेटेड, कैसे सोचोगे देखना, इधर इसका लोन पेयर तो इधर रेजोनेंस में, तो ये नहीं टूटेगा, इसको तोड़ना है, इसको H दे दो, इसको I दे दो, पॉजिटिव नेगेटिव से, O minus C plus H plus I minus, ऐसी करोगे ना तो ये बॉन्ड ऐसे तोड़ दो, तो सीधा आपका ये बन जाएगा PHOH plus C H three I, ठीक है। अब चलो एक्सेस पर, अगर तुम्हारे पास एक्सेस में रिएक्शन हो रही है तो तुम्हें करना क्या है, तुम्हें करना क्या है, जब तुम पहली बार रिएक्शन कराओगे, ध्यान सुनना, जब पहली बार रिएक्शन कराओगे इसकी तो यहां तक पहुंच जाओगे। अब तुम क्या करोगे, अब तुम सोचोगे कि चलो इसकी एच आई के साथ रिएक्शन करा दें, तो यहां लिख लो बेटा नो रिएक्शन। क्यों? क्योंकि बेटा इसका लोन पेयर रेजोनेंस में है, दिख रहा है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में है तो रिएक्शन नहीं होगी। मतलब चाहे तुम एक्सेस ले लो या ना लो, चाहे तुम एक्सेस लो या ना लो, आंसर तो सेम ही आएंगे, इसकी रिएक्शन ही नहीं होगी ना आगे, तो ये आंसर भी इसका होगा और ये भी इसका। तो डायरेक्ट मेथड ये है बेटा। अगर एक्सेस का डायरेक्ट मेथड लिखोगे तो ये बॉन्ड तो वैसे ही नहीं टूटना, तो उसका भी सीधा डायरेक्ट मेथड यही हो गया। बस तुम तो ये देख लो कौन सा बॉन्ड टूट रहा है कौन सा नहीं टूट रहा, बस इतना तुम्हें पता चल गया ना, कहानी खत्म, ठीक। अब जैसे मान लो इधर आ जाओ, अब मैं मैकेनिज्म नहीं कर रहा, डायरेक्ट करेंगे, एग्जाम में टाइम भी तो बचाना है। मैकेनिज्म तो समझ ली हमने कि क्या क्या होता है, ठीक। डायरेक्ट कैसे करेंगे ध्यान से देखना, इसको भी डायरेक्ट करूँगा, इसको भी डायरेक्ट करूँगा। देखो सबसे पहले तुम ईथर देखो, ये दिया हुआ है, ठीक। ईथर के लेफ्ट और राइट साइड बस ये सोच लो कि 3 डिग्री और resonance stabilise 1 degree, resonance stabilise 2 degree तो नहीं है कहीं। अगर वो है तो एस एन वन पाथ से जाना पड़ेगा, तो बॉन्ड तोड़ के दिखाना पड़ेगा। अगर आपका नॉर्मल 1 डिग्री नॉर्मल 2 डिग्री है तो कोई टेंशन ही नहीं है, सीधा करेंगे आंसर। जैसे देखो अगर तुम्हारे पास ये ऑक्सीजन है, ये कार्बन क्या है, नॉर्मल 2 डिग्री, ये कार्बन क्या है, नॉर्मल 1 डिग्री, मतलब क्या होना है सोचो, नॉर्मल 1 डिग्री नॉर्मल 2 डिग्री क्या होता है, एस एन टू रिएक्शन। और अगर एस एन टू रिएक्शन होगी तो बॉन्ड को कहाँ से तोड़ो, बॉन्ड को ऐसी जगह से तोड़ो जहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस कम है। एस एन टू होगी ना, तो यहाँ आई जाएगा, यहाँ एच जाएगा, डायरेक्ट मेथड है ये, सीधा। ईथर देखा मैंने, मैं जैसे करता हूँ वैसे ही बता रहा हूँ। मैं तो ईथर देखता हूँ, कोई बच्चा क्वेश्चन पूछता ना कि सर बताना आंसर, मैं ईथर देखता हूँ, लेफ्ट साइड देखता हूँ, राइट साइड देखता हूँ। 3 degree resonance stabilise 1 degree, resonance stabilise 2 degree दिखता है तो एस एन वन के थ्रू जाते हैं, और अगर नॉर्मल 1 डिग्री नॉर्मल 2 डिग्री तो एस एन टू से जाते हैं, मतलब जहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस कम है वो बॉन्ड टूटना है, ठीक। तो इसमें आंसर बनेगा आपका ऐसा, तो जो आंसर आएगा वो आएगा ये O H plus C H three I, ठीक। और अगर एक्सेस में है तो, तो मजा आ गया, क्यों? देखो जरा एक्सेस वाले को अलग से लिख के बता रहा हूँ। अगर तुम्हें एक्सेस में दिया जाएगा तब तुम्हें मैकेनिज्म की कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। अगर तुम्हें कॉन्सेंट्रेटेड एच आई एक्सेस में दे दिया तो तुम्हें 1% भी जरूरत नहीं मैकेनिज्म की। क्यों? दोनों तरफ से बॉन्ड ब्रेक करेंगे। बस ये देख लेना कहीं ये लोन पेयर रेजोनेंस में तो नहीं जा रहा, इतना तो चेक करना पड़ेगा। जैसे यहाँ देखो इसका जो लोन पेयर है वो रेजोनेंस में जा रहा था तो सिर्फ यही बॉन्ड टूटा यहाँ पे, दोबारा रिएक्शन नहीं हुई, है ना। तो बस ये चेक कर लो एक्सेस में कि ये लोन पेयर रेजोनेंस में तो नहीं जा रहा। देखो लोन पेयर जा रहा है क्या इसका रेजोनेंस में? इधर इधर नहीं जा रहा, मतलब बेटा दोनों ही बॉन्ड टूटेंगे, ये भी तोड़ दो और ये भी तोड़ दो। कैसे? इधर आई, इधर एच, इधर एच, इधर आई, मतलब ये एच टू ओ बन गया, इधर वाला आयोडाइड बन गया, ठीक है, और इधर वाला भी आयोडाइड बन गया, खत्म कहानी, समझ गए? तो नॉर्मल कैसे करना है और एक्सेस वाला कैसे करना है, क्लियर है बात? चलो भाई आगे बढ़े। अब चलते हैं बेटा हाइड्रोलिसिस ऑफ ईथर पर। ध्यान से देखना जरा, एच आई से मिलता जुलता है, बस थोड़ी सी कहानी अलग है। क्या देखना जरा, हाइड्रोलिसिस ऑफ ईथर की बात करूँ तो ईथर है मेरे पास आर वन ओ आर टू। अगर इसकी रिएक्शन पानी से कराई जाए तो बेटा पानी भी न्यूक्लियोफाइल है और ये भी न्यूक्लियोफाइल है, नो रिएक्शन, रिएक्शन ही नहीं होगी। क्यों? दोनों ही न्यूक्लियोफाइल हैं। अगर मैं इसकी रिएक्शन बेस के साथ कराऊं, OH माइनस बेस, ठीक है, बेसिक मीडियम में पानी दे दूँ इसको, तो भी नो रिएक्शन।
अगर मैं इसको एसिडिक मीडियम में पानी दे दूँ तो ये रिएक्शन होती है। अब ध्यान से सुनना क्या कहानी है। क्यों? ये बेस, ये न्यूक्लियोफाइल है, बेसिक मीडियम वाटर है मतलब न्यूक्लियोफाइल है। यहाँ क्या होता है, यहाँ वाटर न्यूक्लियोफाइल तो है, लेकिन H plus पहले यहाँ पर एसिड बेस रिएक्शन करा देगा, ये बेस की तरह काम करेगा, एसिड की तरह, और फिर आपकी बॉन्ड ब्रेकिंग हो सकती है। मींस नॉर्मल पानी हो या बेसिक मीडियम में पानी हो, नो रिएक्शन, एसिडिक मीडियम में पानी इसको हाइड्रोलाइज कर देता है। तो हाइड्रोलिसिस ऑफ ईथर की बात करेंगे तो एसिडिक मीडियम में होता है। अब कैसे होता है वो देखो जरा ध्यान से, मैकेनिज्म यहीं बता दूँ, अलग से पेज तो ऐड नहीं किया, नहीं देखो, चलो एक काम करते हैं, एकदम क्लीन तरीके से लिखेंगे, है ना, समझ गए किस मीडियम में करानी है, एसिडिक मीडियम। देखना अब कहानी फिर से शुरू करते हैं, लेकिन एसिडिक मीडियम में। यह है मेरे पास H plus. सबसे पहले क्या होता है, H plus क्या करेगा, ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसे देगा, जैसे HI में था सिमिलर उसी जैसा ही हो रहा है, बस पहला step R1O R2 H plus, ठीक। अब तुम्हारे पास ध्यान से देखना, अब या तो ये बॉन्ड टूटेगा या ये बॉन्ड टूटेगा, यही होगा ना भाई। वाटर आएगा तो वाटर न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, जैसे वहाँ आई माइनस न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता था, है ना। अब ध्यान से सुनना, जो HI वाली रिएक्शन थी उसका इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था, देखो R1 R2 दोनों 1 डिग्री तो SN2 हो रही थी, वहाँ पर हाइड्रोलिसिस में सिर्फ 1 डिग्री, 2 डिग्री वाला इधर शिफ्ट कर देना, 2 डिग्री वाला इधर शिफ्ट कर देना, ठीक है। तो मैं क्या लिख रहा हूँ देखो, हाइड्रोलिसिस में क्या होता है वो एम आई स्टार वाले पॉइंट लिख रहा हूँ। If R1 and R2 are 1 degree तो क्या होगा, SN2 होगा। R1 R2 1 degree तो SN2 होगा। और if any one, if any one is 3 degree, 2 degree, 3 degree, अब इसमें आ गया 2 डिग्री है ना, 2 degree 3 degree comma resonance stabilize 1 degree, then mechanism is SN1, ठीक है, दिख रहा है। हम्म, और इसको कर देंगे बेटा बॉक्स में बंद। अब देख लो जरा क्या कहानी पलट गई आपकी, कहानी थोड़ी सी पलट गई, थोड़ी सी। क्या वहाँ पर क्या था HI वाले में, ध्यान सुनना, HI वाले में क्या था, 1 डिग्री और 2 डिग्री SN2 करते थे, यहाँ सिर्फ 1 डिग्री ही SN2 करता है हाइड्रोलिसिस में, ध्यान रखना है ना। रूम टेम्परेचर पे कार्बोकैटायन वगैरह जो है वो फॉर्म नहीं हो पाता 1 डिग्री का, इसलिए ऐसा होता है, है ना।
बस आपको ध्यान रखना, मेन कहानी याद रखनी है ना। R one R two one degree है तो S N two, R one R two दोनों वन डिग्री होनी चाहिए तो एस एन टू, और अगर कोई भी टू डिग्री थ्री डिग्री या रेजोनेंस स्टेबलाइज वन डिग्री है तो एस एन वन हो जाए। क्यों? क्योंकि टू डिग्री तो अब इस कैटेगरी में आ गया ना। अब आप बोलो सर आपने यहाँ resonance stabilise two degree three degree क्यों नहीं लिखा? अरे बेटा जब टू डिग्री थ्री डिग्री करेंगे तो रेजोनेंस स्टेबलाइज तो करेंगे ही ना, तो उसको क्यों लिखना, वो तो करेंगे ही एस एन वन के थ्रू, है ना। वन डिग्री यहाँ एस एन टू कर रहा लेकिन resonance stabilise one degree S N one करने लगता है, ठीक है। तो अब मैं आपको इसका क्वेश्चन करके बताऊंगा तो आपको क्लियर समझ में आएगा, ठीक है। मैं इसका एक क्वेश्चन लेके बता रहा हूं ताकि आप समझ जाओ कहानी क्या चल रही है। देखो सवाल कुछ ऐसा है, C H three O eighteen, eighteen मतलब ऑक्सीजन का isotope, C H two C H three, ठीक है, एच प्लस वाटर ऐसा दिया होगा आपको। तो सबसे पहला स्टेप आप जानते ही हो, इसकी रिएक्शन एच प्लस से ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसको देगा तो दिखेगा C H three O eighteen plus है, एच है और सी एच टू है और सी एच थ्री है। अब पानी अटैक करेगा, वाटर, ठीक है। अब वाटर अटैक करेगा तो अब आपको यह सोचना है थोड़ी देर के लिए, क्या इधर और इधर क्या है, ये नॉर्मल वन डिग्री है, C H three normal one degree है, C two H five normal one degree है, मतलब एस एन टू मैकेनिज्म होगी। तो ऑक्सीजन अपना लोन पेयर लाएगा, यहां अटैक करेगा, जहां स्टेरिक हिंड्रेंस कम है वहीं तो अटैक होगा। तो C H three O H two positive और प्लस ये अलग हो जाएगा क्या, C H three C H two O H, और यहां क्या है बेटा एटीन। बात समझना बिल्कुल आराम से, है ना। ये वाला बॉन्ड यहां से टूटेगा, एस एन टू मैकेनिज्म हो रही है, है ना। तो अब क्या करोगे आप, इसके बाद यहां से H plus हटा देना, इसको दे देना इलेक्ट्रॉन, तो ये बना लेगा C H three O H. तो फाइनल आंसर क्या आएंगे आपके इसके, एक तो ये आएगा जो फाइनल आंसर दोगे आप, ठीक है, और एक ये आएगा आपका। समझ रहे हो कहानी क्या चल रही है, एक ये आएगा और एक ये आएगा। क्लियर? चलो भाई समझ गए एस एन टू कैसे करना। अब मैं एक और एग्जांपल ले रहा हूं, मैं यहां पर ध्यान से देखना, थोड़ा सा परिवर्तन कर रहा हूं, ऐसा लिख रहा हूं C H three O eighteen C M E M E M E, और इसकी रिएक्शन करवानी है तुम्हें H plus और एच टू ओ। अब आ जाओ जरा, कुछ नहीं, पहला स्टेप तो वही है, क्या H plus को लोन पेयर मिलेंगे, ऐसे दिखेंगे। अरे बेटा समझना बात को, C yummy yummy yummy, ऐसा दिखेगा। चलो भाई, अब यहां पर वाटर आएगा, वाटर आएगा, लेकिन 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 ये देखो इस तरफ थ्री डिग्री मिल गया तुम्हें, देखो ये कार्बन थ्री डिग्री है ना, मतलब एस एन वन पाथ से जाएगी मैकेनिज्म, मींस ये निकलेगा लीविंग ग्रुप, यहां कैटायन बनेगा, तो इसमें बनेगा C H three O eighteen H plus carbocation बनेगा यहां पर सी प्लस एम ई, तीन लगे हैं उस पर, ये लिख सकता हूं, तीन एम ई लगे ना तो एम ई थ्री सी। अब वाटर क्या करेगा, वाटर आएगा, ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसको देगा, ये बनाएगा M E three C O H H और यहां प्लस, और यहां से एच प्लस को हटा देंगे, तो ये बना लेगा M E three C O H ऐसा। तो आपके दो आंसर आएंगे, एक ये दोगे और एक ये दोगे। बात समझे? क्लियर आया मजा? कब आपको एस एन वन करानी है, कब आपको एस एन टू करानी है, ध्यान से सुनना। आपको प्रो, आप प्रोटोनेट करा लो, देखो दोनों चीजें एक साथ बता रहा हूं मैं, एच आई वाली भी और ये वाली भी। आपको ईथर को प्रोटोनेट कराना है, एच प्लस देना है, ठीक। अब तुम्हें क्या करना है, दोनों तरफ नजर मारनी है। अगर एच आई वाली रिएक्शन कराते, कौन सी एच आई वाली, तो वहां वन डिग्री टू डिग्री दोनों एस एन टू देते हैं ना। और अगर हाइड्रोलिसिस कराते हो तो यहां सिर्फ वन डिग्री वाला एस एन टू देता है। अगर आर वन are to दोनों तुम्हारे वन डिग्री हैं, तो यहां पर अगर दोनों वन डिग्री हैं तो एस एन टू होगा। कोई भी एक अगर टू डिग्री हो गया या थ्री डिग्री या रेजोनेंस स्टेबलाइज वन डिग्री, तो तुम्हारा एस एन वन हो जाएगा। एच आई वाले में क्या करते थे, आर वन are to अगर दोनों तुम्हारे वन डिग्री और टू डिग्री है, दोनों वन डिग्री दोनों टू डिग्री या एक वन डिग्री एक टू डिग्री है, तो एस एन टू होती थी। कोई भी एक थ्री डिग्री हो जाए या resonance stabilise one degree two degree हो जाए तो एस एन वन होती थी, ठीक है। तो जो मैंने पीछे बताया सेम वही है, समझ गए कहानी? चलो भाई अब कुछ सवाल बता दो आप लोग करके, अब तो कर सकते हो, अब भी नहीं कर पाओगे, बताओ। चलो शुरू करो। सबसे पहला काम क्या करना होता है, प्रोटोनेट, ठीक है। अब डायरेक्ट करना सीख रहे हैं। सबसे पहले इसको कर दो प्रोटोनेट, ये हो गया प्रोटोनेट, ठीक। अब देखना जरा, इधर से तोड़ के देखो और इधर से तोड़ के देखो। अगर मैं इधर से तोड़ के देता हूं तो ये कार्बन क्या है, नॉर्मल वन डिग्री है। इधर ये क्या है, थ्री डिग्री आ गया, थ्री डिग्री आ गया मतलब बॉन्ड। देखो पहले मैंने ऐसा सोचा, अगर मैं यहां से तोड़ता तो इस कार्बन पर मैं प्लस बना के सोचूंगा नॉर्मल वन डिग्री का टाइम बन रहा है, है ना। अब मैं चलूंगा यहां पे, इस कार्बन पे plus O M G three degree, वाह मजा आ गया। बस तो क्या करो, ये बॉन्ड ब्रेक कर दो, क्या आ जाएगा, ऐसा दिखेगा क्या, M E T D O eighteen वाला एच और प्लस प्लस क्या बनेगा, यहां कार्बोकेटाइन इस पर क्या लगा है, एम ई ईटी और पीआर ये लगा है। देखो जब ये निकल जाएगा तो पॉजिटिव आएगा, ऐसा दिखेगा। अब ये क्या करेगा, ये वाटर के साथ जुड़ेगा, तो वाटर जुड़ता है, आता वाटर है, जुड़ता OH है, एच आप हटा देना, बार बार इतना बड़ा मत लिखो, वाटर लाके और OH जोड़ देना। तो जब इस पर OH जुड़ेगा तो बेटा दो कॉन्फ़िगरेशन के साथ जुड़ेगा, क्यों? ये कायरल है, ये वाला कार्बन कायरल बन जाएगा, अभी नहीं है, कार्बोकैटायन में कायरल नहीं है, लेकिन अब बन जाएगा, ठीक है। एक ऐसा दिखेगा और एक ऐसा दिखेगा, एनेंशियोमर पेयर, ठीक है, क्योंकि ये कार्बोकैटायन कायरल बन जाएगा, ठीक है। चलें आगे, इसमें बताओ क्या करोगे, प्रोटोनेट करके सोचोगे। अगर मैं ये तोड़ दूँ तो यहाँ प्लस आएगा, ओ my God highly unstable, बहुत भयंकर अनस्टेबल है ये, पीएच पॉजिटिव, तो ये तो नहीं बनाना है तुम्हें, है ना। अब आप क्या करोगे, ये बॉन्ड तोड़ने की कोशिश करोगे, भाई ये तो नहीं टूटेगा ना, तो यही टूटेगा, <laughs> सीधी सी बात है। क्यों? ये बॉन्ड नहीं टूट सकता, क्यों? क्योंकि ये हाईली अनस्टेबल है, यहाँ पर पीएच लगा है, ये बॉन्ड टूटेगा। अब ये कार्बन क्या है तुम्हारा, ये कार्बन क्या है, नॉर्मल 2 डिग्री है, और 2 डिग्री में एस एन वन होती है इसमें, हाइड्रोलिसिस में। तो आप क्या करोगे, इस बॉन्ड को ऐसे तोड़ के दिखाओगे, ये बॉन्ड ऐसे तोड़ोगे, क्यों? इस पर प्लस बनेगा और बनाना भी है, क्यों? 2 डिग्री में कार्बोकैटायन इसमें बनता है हाइड्रोलिसिस में, उसमें नहीं बनता एच आई वाले में, है ना। पी एच ओ एच और कार्बोकैटायन बनेगा आपका ये, और इसी से क्या जोड़ दोगे, वाटर आएगा, वाटर जुड़ेगा क्या, ओ एच, ऐसा दिखेगा। तो ये दोनों आंसर आपके। बात समझ में आई क्या करना है? बहुत बढ़िया। और सबसे बढ़िया चीज बताऊँ इसमें क्या करना है, जब कभी भी आइसोटोप आएगा, जब तुम्हारे पास आइसोटोप आएगा तभी तुम्हें यह मैकेनिज्म की जरूरत पड़ेगी। अगर आइसोटोप नहीं आया तो काय की मैकेनिज्म, कोई जरूरत ही नहीं है। डायरेक्ट आंसर कैसे, ये सवाल देखो, इसमें कहीं आइसोटोप है क्या? नहीं है ना। ऑक्सीजन यहाँ भी, ऑक्सीजन यहाँ भी, ऑक्सीजन कुछ नहीं लिखा तो 16 वाला आइसोटोप नहीं है, तो डायरेक्ट आंसर देखो बहुत ध्यान से, इधर आ जाओ, अरे बहुत डायरेक्ट तरीका बता रहा हूँ। देखो डीएम इसका, इसका डायरेक्ट मेथड क्या है, जैसे ये लिखा था तुम्हारे पास, देखो हाइड्रोलिसिस मतलब वाटर का एडिशन कराना है, ये समझ लो, ठीक। अब ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर यहाँ दे रहा है, ऑक्सीजन का लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व है, तो इधर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, तो ये तो टूटेगा नहीं, कौन सा टूटेगा, ये वाला। और जब तुम्हें ये बॉन्ड तोड़ना है तो मुझे बताओ जरा, आइसोटोप है ही नहीं, सीधा तोड़ दो ना, क्यों? ये बॉन्ड तोड़ोगे, इधर एच दे दो और इधर ओ एच दे दो, सही है ना? क्यों? एच प्लस होता है वो ओ नेगेटिव के पास जाएगा, ओ एच माइनस होता है वो सी प्लस के पास जाएगा, सीधा आंसर आ गया। देखो क्या बोला मैंने, बहुत सही बात बोल दी। अगर आइसोटोप नहीं है तो बॉन्ड तोड़ो ना, क्या दिक्कत है, तोड़ो बॉन्ड, बिल्कुल तोड़ो, है ना। अगर आइसोटोप है तो सोचना पड़ेगा मैकेनिज्म से, है ना।
चलो भाई, जैसे ये सवाल है, आ जाओ जरा इसी को ही कर लेते हैं। क्या इसमें कोई आइसोटोप है? अच्छा कितने ऑक्सीजन है इसमें? कई लोग बोलते हैं सर एक दो तीन चार पांच, पागल हो गया, ये ऑक्सीजन थोड़ी है, ये तो गोला लगा है। ऐसे पागल लोग होते हैं, हो सकता है आप भी सोच रहे हो, नहीं सोच रहे हो, बहुत बढ़िया, आपका दिमाग एकदम सही है। चलो आ जाओ, क्या बताया था मैंने, कौन सा बॉन्ड तोड़ना है? अगर आइसोटोप नहीं है तो हम बॉन्ड तोड़ के देखेंगे कैसे, ध्यान से देखो। इसका लोन पेयर इधर भी रेजोनेंस में है और इधर भी है, लोन पेयर इधर भी रेजोनेंस कर रहा है, इधर भी रेजोनेंस कर रहा है, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर नहीं निकलेगा। इसका लोन पेयर इधर रेजोनेंस में, ये भी नहीं निकलेगा, मतलब खत्म हो गया। देखो यही एक बचा बेचारा बॉन्ड टूटने वाला है ना। तो यहां क्या एच और यहां क्या OH, खत्म कहानी, आंसर। देखो सीधे करा करो अब आप, है ना। अगर आइसोटोप वगैरह आया तो ही तुम्हें सोचना है मैकेनिज्म के बारे में, अदरवाइज आप सीधे बॉन्ड ब्रेक करो ना, कौन मना कर रहा है, खत्म, आंसर आ गया। ये बताओ जरा, ये अच्छा सवाल है, कैसे, ध्यान से सुनना। इसका लोन पेयर इधर भी रेजोनेंस में है और इधर भी रेजोनेंस में है, तो कई लोग इसका आंसर लिखते हैं नो रिएक्शन। क्यों? लोन पेयर इधर भी और इधर भी, ऐसा नहीं होता। ध्यान से सुनना आप जरा, एक्चुअल में बहुत बढ़िया सवाल है। क्या है देखो, लोन पेयर इसका रेजोनेंस में तो है, रेजोनेंस में है, हम मानते हैं लोन पेयर इसका रेजोनेंस में है, लेकिन रिएक्शन यहां नहीं होती है। <laughs> मतलब रिएक्शन स्टार्ट ही अल्कीन से होती है। देखना जरा ध्यान से, इसके पास H plus जाएगा तो अल्कीन के पास जाएगा, इसके पास नहीं जाएगा, क्योंकि इसका लोन पेयर तो रेजोनेंस में है, अभी आप ही ने तो बोला। तो जब ये H plus यहां जाएगा तो ये बॉन्ड टूटेगा, यहां माइनस यहां प्लस, ये प्लस इसके पास जाएगा, तो ये ऐसा दिखेगा, ऐसा। और इस कार्बन पर वाटर आएगा, और जैसे ही इस कार्बन पर वाटर आएगा तो तुम्हें ऐसा दिखेगा। ध्यान से देखते जाना, वाटर आता है तो क्या लाता है, OH लाता है ना, ऐसा, ठीक। अब मीडियम तो एसिडिक है, मीडियम एसिडिक है, ध्यान सुनना, मीडियम एसिडिक है। ये जो लोन पेयर है ये यहां रेजोनेंस कर रहा है, अब उस तरफ रेजोनेंस नहीं कर रहा। भाई साहब इधर आओ, कहां जा रहे हो? ये जो लोन पेयर है देख लो, पहले देखो, पहले ये इधर भी और इधर भी दोनों जगह रेजोनेंस कर रहा था। अल्कीन पर वाटर का एडिशन हो गया, हो जाता है ना, अल्कीन भी तो एच थ्री ओ पॉजिटिव के साथ रिएक्शन देती है। अब वाटर आया, यहां पर OH जोड़ा, अब देखो इसने क्या करा, ये जो लोन पेयर है वो इधर रेजोनेंस कर रहा है, इधर नहीं कर रहा। अब क्यों? कॉन्जुगेशन खत्म, मतलब अब ये बॉन्ड टूटेगा, अब ये बॉन्ड टूटेगा। और कैसे टूटेगा मैंने बताया आपको कैसे तोड़ना है। ये बॉन्ड तोड़ो, इसको H दे दो और इसको OH दे दो, ठीक। तो क्या आ जाएगा, पीएच OH प्लस, अब एक ही कार्बन पर दो H अनस्टेबल, वाटर निकाल के C H three C H O लिख दोगे।
अब सुनो जरा ध्यान से, पहली बात ये बताओ ईमानदारी से, मजा आया सवाल में कि नहीं आया? भाई बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। पहली नजर में देखने से ऐसा लगता है कि अच्छा ये तो दोनों तरफ पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है तो नहीं टूटना चाहिए, लोगों को ऐसे लगता है स्टार्टिंग में सबसे पहले, लेकिन एक्चुअल में पहले अल्कीन पर अटैक होकर ऐसा बनता है और फिर ये इधर रेजोनेंस नहीं कर रहा ना, अब तो टूटेगा ये इधर से, है ना। समझे कहानी? चलें आगे। अगली रिएक्शन है इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस। बहुत आसान रिएक्शन, मैंने आपको कई बार बताई है, हर चैप्टर में लगभग ये रिएक्शंस आ रही हैं। क्या होता है, बेंजीन पर कोई ग्रुप लगा होता है, उस ग्रुप का डायरेक्टिव इन्फ्लुएंस चेक करना होता है कि इलेक्ट्रोफाइल जब उसके पास आता है तो ग्रुप क्या बोलता है कि हम ऑर्थो पैरा डायरेक्टर हैं या मेटा डायरेक्टर हैं, बस यही बोलता है। जैसे बेंजीन पर यह जो ग्रुप लगा है, बताओ जरा क्या है ये, ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर, मतलब प्लस एम है, और अगर प्लस एम है तो बेटा ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ओपी डायरेक्टिंग, मींस इलेक्ट्रोफाइल को डायरेक्ट करेगा कि तुम्हें कहां जाना है। जैसे ब्रोमिनेशन कराते हो, अच्छा यहां पर कैटलिस्ट यूज नहीं कर रहे, ये विदाउट कैटलिस्ट भी रिएक्शन हो जाती है, यहां सिर्फ एसिडिक मीडियम ले रहे हैं, विदाउट कैटलिस्ट, FeCl3, FeBr3 कोई नहीं ले रहे, क्योंकि इसका प्लस एम इतना ज्यादा होता है कि नॉर्मल बिना कैटलिस्ट के भी काम हो जाता है, ठीक। लेकिन आपको पता है कि क्या देता है, ब्रोमिनेशन में क्या मिलता है, बी आर प्लस। ये क्या है, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन, क्या मिलता है, C L minus C plus, मतलब इसका इलेक्ट्रोफाइल है R C double bond O plus. ये टूटेगा क्या बनेगा, माइनस प्लस, इसका इलेक्ट्रोफाइल आर प्लस। लेकिन चेक कर लेना क्या, रीअरेंज इफ पॉसिबल, अगर पॉसिबिलिटी है तो रीअरेंजमेंट कराएंगे, ठीक है। इसका इलेक्ट्रोफाइल क्या मिलता है बेटा, NO2 plus, nitration, है ना। बस बना लो, क्या है इसमें, अब अब तो बड़े आसान बन जाएंगे, देखना। इधर क्या आएगा, अच्छा ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, है ना, तो सभी में दो दो आंसर आएंगे, ओपी डायरेक्टिंग है ना ये, तो सभी में दो दो आंसर, सभी में दो दो आंसर है ना। इसमें आ गया, इसमें आ गया, अभी अपन जोड़ देंगे इलेक्ट्रोफाइल, अभी नहीं जोड़ रहे, मैं दो बार लिख रहा हूं क्योंकि दो दो आंसर आएंगे। और स्टेरिक हिंड्रेंस फैक्टर की वजह से हमेशा पैरामेजर होता है, ध्यान रखना इसमें, है ना, ऑलवेज पैरामेजर, यहां लिख देता हूं साइकिल, ये जो एरोमेटिक की तरह ना, ऑलवेज पैरा मेजर ना, पी मतलब पैरा। इधर दो रिंग बना लूं, समझ गए कहानी क्या चल रही है। हम्म, तो मेन फंडा यही है, इलेक्ट्रोफाइल को लाओ और चिपकाओ, कहानी खत्म।
कहां चिपकाना बेटा? ऑर्थो और पैरा पर। लगा दें जरा, चलो दो दो रिंग लिख ली। ऑर्थो पर बी आर, पैरा पर बी आर, ऑर्थो पर C O C L, sorry C O R, para पर C O R, always para major. इधर ऑर्थो पर आर, अब ऑर्थो चाहे यहां लगाओ चाहे यहां लगाओ, बात बराबर, पैरा पर आर, ऑर्थो पर एनओ टू, पैरा पर NO two. Electrophilic aromatic substitution है सारी की सारी, है ना, कई बार कर चुके हैं। चलो भाई पीसीएल फाइव के साथ रिएक्शन लिख लेते हैं ईथर और साइक्लिक ईथर की, बड़ी आसान रिएक्शन है, ठीक, डायरेक्ट तरीका से सीखेंगे। देखो पीसीएल फाइव को ऐसे लिख लो, पीसीएल थ्री सीएल और सीएल, जैसे आप अल्कोहल में लिखा करते थे सेम उसी टाइप से, उसी पैटर्न पर। ये बॉन्ड तोड़ दो और ये बॉन्ड तोड़ दो। अब ये बॉन्ड टूटता क्यों है? क्योंकि पी डबल बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी ज्यादा होती है तो फेवर करता है प्रोडक्ट फॉर्मेशन, है ना। तो RCL plus R dash CL, दो अल्काइल हैलाइड बनती हैं, प्लस पीओसीएल थ्री। सिमिलर यहां पर देखो, अगर साइक्लिक ईथर है तो पीसीएल थ्री को ऐसे लिख लो, कैसे? पीसीएल थ्री सीएल सीएल, यहां से ये उड़ा दो, ठीक, तो एक सीएल यहां चला जाएगा इस जगह और ये सीएल इस जगह आ जाएगा, तो इसमें बनेगा विसिनल डाई हैलाइड। देखो पीसीएल थ्री ये उड़ाओगे, एक सीएल यहां एक सीएल यहां, खत्म। डायरेक्ट याद रखना है ना। चलें आगे, अच्छी रिएक्शन है, बहुत अच्छी रिएक्शन है, ठीक, पानी पिए फिर बताएंगे। समझ रहे हो कहानी क्या चल रही है ईथर चैप्टर में, बहुत ही अच्छी अच्छी रिएक्शंस आती हैं इसमें, है ना। रिंग ओपनिंग ऑफ इपॉक्साइड, देखो इपॉक्साइड यानी कि थ्री मेंबर रिंग जो होती है ना, थ्री मेंबर रिंग, उसमें रिंग ओपनिंग दो तरीके से होती है, एसिडिक मीडियम और बेसिक मीडियम। ध्यान सुनना, एसिडिक मीडियम का मतलब क्या है, पहले आपको कोई एसिड दिया जाएगा, एच टू एस ओ फोर वगैरह लिख देंगे, है ना, या एच प्लस लिख देंगे, तो ये एसिडिक मीडियम हो गई। बेसिक मीडियम मतलब पहले ही न्यूक्लियोफाइल दे देंगे, बेसिक मीडियम मतलब पहले ही तुम्हें न्यूक्लियोफाइल दे देंगे, है ना। तो ध्यान से देखिएगा, अगर पहले एच प्लस है, पहले ही एच प्लस है, तो एच प्लस आएगा, ऑक्सीजन अपना लोन पेयर देगा, आ जाओ बेटा, तो ये ऐसा दिखेगा और ये हो गया आपका ऐसा। जब कभी भी एसिडिक मीडियम होता है तो वहां पर पहले H plus आता है, अब उसके बाद आता है न्यूक्लियोफाइल। कौन आता है? न्यूक्लियोफाइल, ऐसा न्यूक्लियोफाइल सेकंड स्टेप में आता है।
और ये न्यूक्लियोफाइल कहां अटैक करता है वो डिपेंड करता है इस कार्बन और इस कार्बन पर किसका पॉजिटिव चार्ज स्टेबल है। एग्जैक्ट पॉजिटिव नहीं बोलते, पार्शियल पॉजिटिव बोलते हैं। मतलब आप एस एन वन लाइक समझ सकते हो, सिमिलर टू एस एन वन, ऐसा मान लो, है ना, मान सकते हो आप सिमिलर टू एस एन वन। मतलब इस पर प्लस और इस पर प्लस, कहां प्लस स्टेबल होगा, बनाना नहीं है, बस दिमाग में सोचना है, बनाना नहीं है, बस दिमाग में सोचना है ना। इस पर प्लस और इस पर प्लस, ठीक है, थोड़ी देर के लिए ऐसा बना लो, कौन सा वाला ज्यादा स्टेबल है, ये वाला प्लस ज्यादा स्टेबल है, ठीक है। तो यहां पर डेल्टा प्लस की स्टेबिलिटी से हमें चलना है, ठीक। तो यहां पर डेल्टा प्लस स्टेबल है, यहां पर डेल्टा प्लस कम स्टेबल है, मतलब न्यूक्लियोफाइल अटैक यहां करेगा, एडिशन एंटी में ही होगा, क्यों, सेम साइड से हिंड्रेंस है, ये ऐसा टूटेगा, तो इसमें ऐसा बनेगा, देखो एंटी पर ही होगा एडिशन तुम्हारा, एंटी पर ही होगा, मतलब इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल और लीविंग ग्रुप एंटी पर ही होंगे, लेकिन सिमिलर टू SN1 reaction लिख सकते हो, सिमिलर SN1, मतलब कार्बोकेटाइन एग्जैक्ट नहीं बनता है तो रीअरेंजमेंट वगैरह कुछ सोचना नहीं है, लेकिन आंसर निकालने के लिए हम बोलते हैं कि ये सिमिलर टू SN1। क्यों, हमें एग्जैक्ट पता क्या करना था, इस कार्बन पे डेल्टा प्लस चेक करना था, इस कार्बन पे डेल्टा प्लस चेक करना था कि कहां अटैक हो, यहां हो कि यहां हो। तो हम बोलेंगे डेल्टा प्लस यहां पर मोर स्टेबल है, मोर स्टेबल है, क्यों, क्योंकि इसका क्या लग रहा है, प्लस आई लग रहा है, ठीक। और यहां डेल्टा प्लस क्या है, लेस स्टेबल है, ठीक है, यहां डेल्टा प्लस लेस स्टेबल है, दिख रहा है आपको। हम्म, इधर डेल्टा प्लस ज्यादा स्टेबल है प्लस आई की वजह से, यहां डेल्टा प्लस लेस स्टेबल है इस जगह कंपेरिजन टू दिस, है ना। तो हमें अटैक कहां कराना है, जहां पर ज्यादा स्टेबल है, तो रिंग ऐसे खोल ली है, ठीक। ये एसिडिक मीडियम की बात हो गई, सिमिलर टू SN1 होता है, नो रीअरेंजमेंट, ठीक है, ये ध्यान रखना, नो रीअरेंजमेंट। अब आप बोलोगे सर SN1 भी लिख रहे हो और रीअरेंजमेंट, मैं वही बोलता हूं, बता रहा हूं आपको, वही बोल रहा हूं, क्या SN1 नहीं होती, फिर सुन लो, बाद में फिर डाउट पूछोगे कि सर यहां SN1 लिखा है और रीअरेंजमेंट नहीं करवा रहे हो। सिमिलर टू SN1 लिखा है यहां पे, similar to SN1, exact SN1 नहीं होती, डेल्टा प्लस के हिसाब से आप कर सकते हो, SN1 जैसा मान के आप कंपैरिजन करा सकते हो, ठीक है, समझ गए। तो रीअरेंजमेंट नहीं कराना, SN1 जैसी रिएक्शन होती है, मतलब आपको रिंग ओपन वहां से करनी है जहां डेल्टा प्लस ज्यादा स्टेबल होगा बेटा, ठीक है। यहां आ जाओ, आना जरा। अब मुझे एक बात बताओ, न्यूक्लियोफाइल का अटैक कहां हो, क्यों, अब बेसिक मीडियम है, ठीक, तो अब क्या है, अब न्यूक्लियोफाइल पहले आ रहा है, वहां पर कौन पहले आ रहा था, एसिड पहले आ रहा था, अब न्यूक्लियोफाइल पहले आ रहा है, तो अब तुम्हें स्टेरिक हिंड्रेंस से चलना है। मतलब इसको बोल सक-, सकते हो क्या, similar to S N two reaction. ये कौन सी एस एन टू रिएक्शन के सिमिलर बोल सकते हैं। मतलब न्यूक्लियोफाइल यहां अटैक करेगा, एंटी से अटैक करेगा और ये ओपन होगा। क्यों? यहां पर स्टेरिक हिंड्रेंस कम है, यहां स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा है, ठीक है। तो एस एच स्टेरिक हिंड्रेंस यहां पर मोर, ठीक, और यहां पर स्टेरिक हिंड्रेंस लेस इस जगह, ठीक। तो जहां स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगी वहां अटैक होगा। तो रिंग ओपनिंग कैसे करानी है, समझ में आई बात? होगा एंटी पर, है ना, होगा आपका क्या, एंटी पर, मतलब जो ग्रुप निकलेगा और जो इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल है वो एंटी पर ही आएंगे। अब क्या करोगे, बाद में H plus दिया ही हुआ है तो ये O negative H plus लेकर OH बना लेगा और यहां न्यूक्लियोफाइल जुड़ जाएगा। बात समझ में आई आपकी क्या? ध्यान से सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। एसिडिक मीडियम में रिंग ओपनिंग कैसे करानी है, देखो दोनों ही आंसर पलट गए। और बेसिक मीडियम में कैसे करानी है, बेसिक मीडियम में एस एन टू की तरह अटैक कराओ और एसिडिक मीडियम में एस एन वन जैसा सोचो, ठीक, ऐसा करना है। एग्जाम्पल करोगे तो और अच्छा लगेगा। आगे बढ़ रहा हूं, आ जाओ जरा एग्जाम्पल कर लेते तो समझ में आ जाएगी कहानी। एमसीपीबीए क्या करता है, मेटाक्लोरो परबेंजोइक एसिड अल्कीन से इपॉक्सी बनाता है, ठीक है। मेटाक्लोरो परबेंजोइक एसिड का स्ट्रक्चर याद है आपको? ये मेटाक्लोरो हो गया और परबेंजोइक एसिड ऐसा हो गया ये। तो कौन सा वाला ऑक्सीजन भेजना है, ये वाला ऑक्सीजन भेजना है, कहां पर, इस अल्कीन पर चिपकाना है। कैसे देखो, ए बनेगा तुम्हारा ऐसा इपॉक्सी ये, ठीक। अब देखो जरा, पहले न्यूक्लियोफाइल बाद में एसिड, बेसिक मीडियम चलोगे। पहले न्यूक्लियोफाइल बाद में एसिड मतलब बेसिक मीडियम जैसा। तो पहले न्यूक्लियोफाइल क्या है, सी एच थ्री माइनस है, बाद में एसिड दिया हुआ है ना। तो सी एच थ्री माइनस क्या करेगा, ये अटैक करेगा। कहां अटैक करता है, स्टेरिक हिंड्रेंस सोचेंगे, यहां पर स्टेरिक हिंड्रेंस कम है तो रिंग ऐसे ओपन होगी, ठीक। और रिंग जब ओपन करोगे तो इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल और लीविंग ग्रुप अपोजिट दिखा देना। तो अगर मैं सी एच थ्री को डार्क में लिखता हूं, ठीक है, अगर मैं सी एच थ्री को डार्क में लिखता हूं तो डैश में क्या लिखोगे यहां पर, ओ नेगेटिव, और डैश में ओ नेगेटिव आएगा तो डार्क में ये एम ई आ जाएगा। देखना ये एक दूसरे के एंटी में होते हैं ना, C H three minus M G B R ऐसा है ना। तो क्या करोगे आप, ये जब टूटेगा तो सी एच थ्री माइनस यहां आएगा, ये जो ओ वाला है बॉन्ड वो अपोजिट प्लेन में आएगा सी एच थ्री के, और ये वाला जो एम ई या सी एच थ्री है वो डार्क में हो जाएगा, और इस ओ माइनस से क्या जुड़ जाएगा, एम जी बी आर। अब इसी से क्या करोगे आप, इसी को एच प्लस दिलवा दोगे, देखो हाइड्रोलिसिस दे रखा है, है ना, तो इसको एच दे देना, ओ एच आ जाएगा यहां। समझ पा रहे हो बात को, क्या कह रहे हैं, ऐसा दिखेगा।
एम ई एम ई, समझ गए? ऐसे करानी है आपको रिंग ओपनिंग। अगला देखो जरा, पहले ही प्रोटोनेट कराना है, पहले ही बेटा प्रोटोनेट कराएँगे तो कैसा दिखेंगे? ऐसा दिखेंगे। प्रोटोनेट पहले ही करा देंगे तो अब सोचेंगे हम एस एन वन लाइक, ठीक है, प्रोटोनेट करा दिया, पहला स्टेप ये हो गया। अब तुम्हारा न्यूक्लियोफाइल आएगा, अटैक करेगा, न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा कहां पर? इस जगह अटैक कराना, तो C S three O H का अटैक यहां कराओगे और ये ओपन हो जाएगा, दोनों एंटी में दिखाने पड़ेंगे, देखना तो कैसा दिखाओगे आप देखो। अगर मैं इसको डार्क में दिखाता हूं, किसको डार्क में क्या आएगा? ओ सी एस थ्री, ठीक है भाई, ये अटैक करेगा तो एच निकाल देना, ठीक, तो ओ सी एस थ्री जुड़ेगा अल्टीमेटली। तो डार्क में ओ सी एस थ्री, तो डैश में यहां क्या लिख दूं मैं? ओ एच, सही है। ओ सी एस थ्री और ओ एच अपोजिट हो गए। अब यहां पर तुमने डार्क में ओ सी एस थ्री जोड़ा तो इस पर मिथाइल भी था, तो डैश में क्या आ जाएगा आपका? एम ई, ऐसा। वैसे तो ओ सी एस थ्री जब जुड़ेगा तो वो ऐसा जुड़ेगा, अब उसके बाद तुम इसको हटाओगे, ठीक है, बात तो बराबर ही है। तो आप क्या करो, डायरेक्टली लिख दिया करो ऐसा, समझे बात को? एंटी में ही करना है आपको, है ना, समझ गए होगे अब तो कहानी। चलो भाई अगला सवाल आपके लिए दे रखा है, ये करो, ट्राई करो, क्या जा रहा है, प्रैक्टिस कर लेते हैं, बहुत सारी प्रैक्टिस लाया होऊँगा मैं तो। हाँ अरे वाह, मजा आ जाएगा, गजब गजब, बहुत क्वेश्चन है। चलो भाई एक एक करके स्टार्ट करेंगे, पॉज करो और ट्राई करो, आज ही सीख के जाओ सारा, जितना भी ईथर है कंप्लीट करके जाओ, जिंदगी में कभी फिर ईथर ना पढ़ना पड़े आपको, है ना। जल्दी करो फटाफट। हाइड्रोलिसिस और कॉन्सेंट्रेटेड एच आई बताना, बोलो। सबसे पहला काम दोनों ही केस में प्रोटोनेट कराना, चाहे ये हो चाहे ये हो, प्रोटोनेट तो कराना ही पड़ेगा, ठीक। अब हाइड्रोलिसिस में क्या बताया था मैंने? हाइड्रोलिसिस में अगर वन डिग्री होता है तो ही एस एन टू होती है, अदरवाइज एस एन वन होती है, सही है ना। नॉर्मल वन डिग्री होगा तो हमें क्या कराना है, एस एन टू कराना है, अदरवाइज एस एन वन कराएँगे। देखो जब मैं इसको तोड़ूँगा तो यहां प्लस आएगा वन डिग्री, ठीक है, इसको तोड़ूँगा तो यहां प्लस आएगा टू डिग्री, ठीक है, टू डिग्री आ रहा है, इसका मतलब इधर एस एन वन मैकेनिज्म होगी, ठीक, इधर क्या होगी, एस एन वन मैकेनिज्म होगी। अगर दोनों ही वन डिग्री होते, आर वन are to दोनों ही वन डिग्री होते तो एस एन टू कराते, तो इधर एस एन वन होगी, करा लेंगे अब हम। इधर देखो, इधर वन डिग्री और ये टू डिग्री, एच आई में वन डिग्री टू डिग्री दोनों ही एस एन टू देते हैं, एच आई में दोनों ही एस एन टू देते हैं ना। चलो भाई अब कहानी शुरू करें, तो दोनों ही चीजें अब आगे बढ़ाई जाएँगी अलग अलग।
इस वाले को अलग बढ़ाएँगे, इस वाले को अलग, इसमें एस एन वन उसमें एस एन टू करानी है, ठीक है। चलो भाई एस एन वन करा लेते हैं, एच थ्री ओ पॉजिटिव को। अब मैं इसको अलग से दोबारा लिख लेता हूं, है ना, दो क्वेश्चन अलग सेपरेट कर लेता हूं मैं, एक ये सवाल बना लेता हूं और एक ये, ताकि दोनों अलग-अलग आप समझ जाओ। देखते जाना जरा ध्यान से, है ना। चलो ये तो आपने बता दिया था कि एस एन वन होगी, ठीक है, ये तो बता दिया था। अब प्रोटोनेट कर लेते हैं दोनों को, इधर प्रोटोनेट किया ऐसा, इधर प्रोटोनेट किया ऐसा, ठीक। एस एन टू करानी है तो आप कौन लाओगे यहां पर, आई माइनस लाओगे ना, एच प्लस तो दिलवा दिया, आई माइनस लाओगे तो यहां अटैक कराओ, एस एन टू करानी है ना, तो ये तोड़ोगे तो इसमें दिखेगा C S three I plus ये आएगा आइसोप्रोपाइल एल्कोहल ऐसा, देखो यही आएगा ना, C H three C H C H three और ओ एच, और ऑक्सीजन कौन सा वाला, एटीन वाला, कहां गया, इधर। क्लियर। चलो भाई हम्म, इधर आ जाओ, एस एन वन करानी है, एस एन वन करानी है तो ऐसा तोड़ोगे तो यहां आएगा C H three O H, इसके पास एटीन आएगा और कार्बोकेटाइन ऐसा, और इससे तुम वाटर की रिएक्शन करा दोगे, ओ एच जोड़ देना तो आइसोप्रोपाइल एल्कोहल ऐसा, समझ गए। तो यहां एस एन वन कराओ, यहां एस एन टू कराओ, ध्यान से बस ये ध्यान रखना कब कौन सी करानी है। अगला सवाल आपके लिए रहा ये। अब मैंने आपको क्या बताया था, एक्सेस एच आई वाला डायरेक्ट बताया था, एक्सेस एच आई डायरेक्ट किया करो। How many moles of H I will consume, ये पूछा गया आपसे क्वेश्चन में, कितने एच आई लगेंगे, ध्यान से देखना। इसका लोन पेयर इधर रेजोनेंस में है, इसका लोन पेयर इधर से रेजोनेंस में, तो ये तो नहीं टूटेगा। मतलब जब आप तोड़ोगे तो ये बॉन्ड तोड़ोगे और ये बॉन्ड तोड़ोगे, ठीक है। तो जब ये दोनों बॉन्ड टूटेंगे क्या करोगे, इसको आई, इसको एच, इसको आई, इसको एच। आंसर देखो क्या बनेगा, इधर बन जाएगा आपका कैटिकॉल, इसका नाम है कैटिकॉल, ठीक है, ये बन गया ऐसा, ठीक। ओ एच ओ एच तो कैटिकॉल होता है ऑर्थो पर, मेटा पर होता है रिसोर्सिनॉल और पैरा पर हाइड्रोक्विनॉल, है ना। मैंने आपको जो शीट दी थी उसमें है ये। दो मोल क्या बनेगा, सी एच थ्री आई, सही है। तो कितने मोल यूज हुए एच आई के, दो मोल। तो इसका आंसर यहां मैं लिख देता हूं x is equal to two, मतलब एक्स मैं नंबर ऑफ मोल बोल रहा हूं, ठीक है, दो मोल यूज हुए। चलो भाई यहां आ जाओ जरा, एक्सेस कॉन्सेंट्रेटेड एच आई, ध्यान से देखना, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में है क्या, नहीं। इसका रेजोनेंस में है नहीं, इसका मतलब ये दोनों ही टूटेंगे। देखो ये भी टूटेगा ये भी टूटेगा, ये भी टूटेगा और ये भी टूटेगा, ये चारों बॉन्ड टूटेंगे। कैसे देखो, H I H I H I H I, चार मोल लग गए आपके अभी, ठीक है, ध्यान से देखते जाना। तो कैसा दिखेगा आपको, ऐसा आई आई प्लस दो मोल सी एस थ्री आई, ठीक है, सही है। अब ये देखो जरा, ये विसिनल डाई आयोडाइड बन गया। मैंने बताया था जेमिनल डायोल और विसिनल डाई आयोडाइड अनस्टेबल होते हैं, मतलब यहां से तुम क्या करोगे, यहां से आई टू खींच दोगे, क्यों, ये होता है अनस्टेबल। तो अब तुम क्या बनाओगे, इधर से अल्कीन बना दोगे, आई टू निकल जाएगी और अल्कीन बन गया, एक्सेस एच आई है, एक बार और रिएक्शन कराओ ना, देखो एच आई, तो क्या करेगा, एच प्लस आएगा, अल्कीन का कार्बोकैटायन बनेगा, आइडेंटिकल है, ठीक है, सिमेट्रिकल है, तो कहीं भी पॉजिटिव बनाओ और आई माइनस चिपका दो। मतलब इसका साफ साफ ये है कि अल्कीन बन गया तो वो भी एच आई के साथ रिएक्शन करता है। तो यहां चार मोल यूज हो गए थे और एक यहां पर, तो यहां x is equal to कितना आ गया, पांच। तो लोग क्या करते हैं, चार तक ही आंसर लाके छोड़ देते हैं, जबकि इसका आंसर सही पांच होता है, क्योंकि अल्कीन भी तो करेगा ना फर्दर रिएक्शन, है ना। अगला सवाल, हाइड्रोलिसिस कराना है, कोई आइसोटोप वगैरह है क्या? नहीं है ना, आइसोटोप नहीं है तो डायरेक्ट तोड़ दो। कैसे देखो, आइसोटोप नहीं है तो डायरेक्ट तोड़ दो, कैसे देखना, इधर से जो लोन पेयर है ये रेजोनेंस में जा रहा है, ठीक, तो ये बॉन्ड नहीं टूटेगा, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है। बॉन्ड कौन सा तोड़ना है तुम्हें, ये वाला, ये टूटेगा। कैसे टूटेगा, जैसे एच आई का तोड़ते हैं वैसे ही पानी से तोड़ देंगे, ठीक, पानी मतलब एच प्लस और ओ एच माइनस, और यहां ऑक्सीजन पे नेगेटिव है तो इसको क्या मिलेगा, एच, और इसको क्या मिलेगा, ओ एच। खत्म कहानी। देखो तो इसका आंसर जो आया वो आया आपका ओ एच, ऐसा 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 और इस पर ओ एच। देखो सही है ना, एक ये कार्बन है यहां पे, ये एक दो तीन, एक दो तीन, सही है। इसमें आ जाओ भाई, तुम्हें दो दो ईथर दे रखे हैं, एक साथ ही दोनों ईथर लगा दिए है ना। वैसे तो इसका नाम होता है एसीटल, आगे पढ़ेंगे, लेकिन दो बार दो जगह से ईथर आ गया, कोई बात नहीं, तोड़ो कैसे। इसका लोन पेयर कहीं जा रहा है क्या रेजोनेंस में? नहीं। इसका लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है क्या? नहीं। मतलब सभी जगह से बॉन्ड तोड़ेंगे, देखना। तो मैं क्या करूंगा, यहां से बॉन्ड तोड़ना, ये ये बॉन्ड तोड़ो, ठीक, एक ही टूटा, टूट जा, हाँ, एक ही तोड़ो यहां से, ठीक, टूटा, हम्म, एक ही तोड़ो और एक ही तोड़ो, तोड़ दो। कैसे तोड़ोगे, इधर H, इस वाले पर OH, ठीक है, इधर H, इस कार्बन पे OH, ठीक है, इधर H, इस कार्बन पे OH, इधर H और इस कार्बन पे OH, ऐसा तोड़ दो, ठीक। तो देखना जरा, इस कार्बन पे दो OH आ जाएँगे, दो OH, और इस कार्बन पे दो OH मतलब पानी निकाल के एल्डिहाइड बना दोगे। और इस तरफ क्या आएगा आपका देखना, ऐसा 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 ऐसा, देखो इधर OH आ गया और इधर OH आ गया, और बीच में जो कार्बन है ये इस पर एल्डिहाइड बन जाएगा। देखो ऐसा दिखेगा, देखना इधर से चले एक दो तीन कार्बन और इस पर OH, एक दो तीन कार्बन इस पर OH, एक दो तीन कार्बन इस पर OH और बीच में सी डबल बॉन्ड। एक ही कार्बन पे दो एच अनस्टेबल थे ना, है ना। आगे बढ़े, चलो भाई बताओ, आसानी से बता सकते हो। अच्छा एक चीज और बता दूँ मैं आपको, ध्यान से सुनना, अगर तुम इधर वाले बॉन्ड ब्रेक नहीं भी करते तो भी कोई दिक्कत नहीं थी। अगर मैं ये बॉन्ड ब्रेक ना करूँ तब भी तो OH ही आ रहा है ना यहाँ से। मैं बता देता हूँ आपको, देखो एक बार करके देखना, अगर मैं ये वाले बॉन्ड ब्रेक ना भी करूँ तो भी कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ आप ये तोड़ दो और ये तोड़ दो, बस ये दो बॉन्ड तोड़ दो। देखना जरा, इधर से OH, इधर H, इधर से OH, इधर H, खत्म, वही आएगा आंसर। देख लो, चाहे आप ऐसे करो या ऐसे करो, जैसे भी करना चाहो कर लो, ठीक, आंसर आपका यही आएगा। ऐसे तोड़ो तो ज्यादा बेटर है, जल्दी हो जाएगा आपसे क्वेश्चन, है ना। जैसे ये है, ठीक है, ध्यान से देखो, ये है, देखना जरा, अब मैं बॉन्ड तोड़ रहा हूँ तो कौन सा तोड़ूं, इस कार्बन से देखना, इस कार्बन से क्या जुड़ा है, ओ और ओ ऐसा जुड़ा है, तो आप क्या करो, ये दोनों ही तोड़ दो, बस इतना तोड़ दो, हो जाएगा काम। आप इधर से ये मत तोड़ो, ये वाले ये वाले मत तोड़ो, है ना, आप सीधा ये तोड़ दो, क्योंकि आंसर वही आता है बार बार। तो यहाँ OH, इधर H, इधर H और इधर OH, तो इस कार्बन पे दो OH, वाटर निकाल के कीटोन बन जाएगा, डबल बॉन्ड हो, और इथिलीन ग्लाइकोल यहाँ बन जाएगा। देखो ऐसा सिंपल। इसको तोड़ लो, कौन से तोड़ोगे, जो कार्बन से ऑक्सीजन जुड़े हैं जो दोनों, ये दोनों ही तोड़ो, इधर का मत तोड़ो, है ना। OH H OH H, खत्म, हटा दो। मैं ये कैसे जोड़ रहा हूँ OH H, भाई OH पर O negative, H plus, यहाँ ऑक्सीजन पे नेगेटिव, C पर प्लस, प्लस माइनस जोड़ रहा हूँ मैं ना एक तरीके से। तो एक ही कार्बन पे दो H अनस्टेबल, वाटर निकाल दोगे, C S three C H O इधर, और इधर क्या आ जाएगा आपका ऐसा।
Ethylene glycol, simple. अगला तोड़ लो, अब तो समझ गए होगे ये तोड़ना है, तोड़ो जरा। O H H O H H, एक ही कार्बन पे दो एच अनस्टेबल, वाटर निकाल के एसिडल्डिहाइड, और दो मोल क्या बन जाएगा, मीथेनॉल। समझ रहे हो? इस तरीके से आप हाइड्रोलिसिस करा सकते हो, बहुत आसान है, है ना। अगला सवाल, प्रैक्टिस ही कर रहे हैं, देखो NaOH के साथ रिएक्शन कराओगे, बताना जरा क्या होगा। सबसे पहले एसिड बेस होगी क्या, OH माइनस क्या करेगा, यहां से H plus कोड आएगा, तो जब ये H plus कोड आएगा तो ऐसा दिखेगा, ये आपको मन में सोचना है, ठीक है, ये ऐसा दिखेगा O minus और Na plus, और ये O minus NGP लगा देगा, ठीक है, तो आपका फाइनल आंसर आएगा ये ऐसा, ठीक है, NGP लग जाएगी इसमें, एसिड बेस और फिर NGP। इधर आ जाओ, ये OH माइनस Na plus ऐसा, तो A तुम्हारा बनेगा ऐसा, नहीं पहले बीच में तुम्हें चलना पड़ेगा ना, पहले एसिड बेस होगी ऐसा, ये मन में सोचना पड़ेगा आपको, है ना, O minus Na plus, ठीक है, और dash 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 B R. अब देखो ये डार्क में ये डैश में एनजीपी लग जाएगी, तो ये O negative इस पर अटैक करके इसको निकाल देगा, तो A तुम्हारा आएगा ऐसा इपॉक्सी, और OH नेगेटिव इपॉक्साइड है, तो इपॉक्साइड थ्री मेंबर्ड वाले इपॉक्साइड हो जाता है बेसिक मीडियम में, है ना। नॉर्मल ईथर की बात करें तो बेसिक मीडियम में रिएक्ट नहीं करता, थ्री मेंबर्ड और फोर मेंबर्ड बेसिक मीडियम में रिएक्ट कर जाते हैं ना, तो ये O negative यहां अटैक करके इसको निकाल देगा, और ये कैसे जुड़ेंगे, एंटी में जुड़ेंगे। अगर ये डार्क में आ रहा है OH तो ये वाला किस में आएगा, डैश में आएगा, ठीक है, एंटी में रिंग ओपन होती तो एंटी जुड़ते हैं। क्लियर, खत्म। अरे भाई इसी का इंतजार रहता आप लोगों को, अब जब इंतजार है तो कर लो, ठीक। बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत सारी रिएक्शंस इसमें आ गई हैं, और आपका फेवरेट क्वेश्चन है ये, है ना, Pankaj sir स्पेशल। करो ट्राई है जरा, करो करो ट्राई करो जरा एक बार। अगर आपने देखो, आप मामला बढ़ता जा रहा है, अभी तक अपन A B C D F तक ही पहुंचते थे, फिर जी एच तक पहुंचे, ठीक, फिर आई जे तक पहुंचे, आज हम पहुंच गए के एल एम एन एन तक पहुंच गए। देखना जरा धीमे धीमे जेड तक भी पहुंच जाएंगे, रिएक्शंस बढ़ेंगी तो। चलो भाई बताओ जरा, पॉज करो ट्राई करो, पॉज करो ट्राई करो, और फिर जब वापस आओगे तो आंसर चेक करो कितने सही और कितने गलत हैं, ठीक है। बताओ जरा, कर लो एक बार आराम से तसल्ली से, है ना। अभी भी जिसने पॉज नहीं किया जनता माफ नहीं करेगी।
ऊपर वाला सब देख रहा है बेटा, है ना। चलो करें शुरू, स्टार्ट किया जाए सर, ध्यान से। इसकी रिएक्शन कॉन्सेंट्रेटेड एच आई से करवा रहे हो, कॉन्सेंट्रेटेड एच आई से, ठीक है। ऑक्सीजन का लोन पेयर, ठीक है, यहां रेजोनेंस में है, यहां रेजोनेंस में है, तो यही बॉन्ड टूटेगा ना बस, और यही टूटेगा तो एच आई से तोड़ दो ना, ये आई दे दो और इसको एच दे दो भाई, O negative H positive, C positive I negative, यही जोड़ रहे हो ना आप। तो ए और बी तुम्हारे क्या आएंगे वो डिपेंड करता है, इससे पता चलेगा। ए तुम क्या लोगे, यहां से रिएक्शन आ रही है N A I acetone Finkelstein reaction है ना, मतलब ए तो तुम्हारा आयोडाइड है, ये पक्का है, तो ए मैं लिख रहा हूं, ए क्या है, तो ए है तुम्हारा आयोडाइड, मतलब P H C H two I, ये तुम्हारा ए है। तो दूसरा वाला ये क्या है, फिनॉल, पी एच ओ एच क्या है, फिनॉल। समझ गए कहानी। जब ये बॉन्ड टूट, टूटेगा तो ये पी एच ओ एच अलग हो जाएगा और ये अलग हो जाएगा, ठीक। चलो भाई, अच्छा अच्छा अच्छा, बी की reaction Na delta acid plus metal salt देता है, लिखा भी है, हम भी बना देते हैं, पी एच ओ ना, ऐसा पी एच ओ एन ए दिख रहा है, ठीक, एच टू निकल गई। अब P H O minus E T B R Williamson ether synthesis, तो पी एच ओ माइनस इस ई टी पर अटैक करके बी आर को हटा देगा, तो ई बना लेगा पी एच ओ ई टी, ऐसा पी एच ओ ई टी दिख रहा है। हम्म, थोड़ा और साइड में कर लेते हैं इसको, पी एच ओ ई टी आएगा। अब P H O E T, ओ भाई साहब प्लस एम, भाई O M E O E T, ये वैसे ही तो है, प्लस एम ही है ना, प्लस एम ग्रुप लगा है, मेजर माइनर बताना है, पैरा मेजर और ऑर्थो माइनर, नाइट्रेशन करा रहे हो, तो मेजर कौन सा आएगा, नाइट्रेशन में एनओ टू प्लस आता है, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन भी आ गई, देखो स्टेरिक हिंड्रेंस फैक्टर लगेगा, मेजर ये आएगा, और माइनर कौन सा आएगा बेटा, ऑर्थो वाला माइनर आएगा, है ना। क्लियर यहां तक? कितने लोगों के यहां तक सही थे, ईमानदारी से बताना, सही थे? वाह यार, चलो आगे बढ़ते हैं। सी वाला P H C H two I, ये एन ए आई फिंकेलस्टीन करा रहे हो, है ना। एसओसीएल टू यहां से करवा रखा है, इसका मतलब ये क्लोराइड होगा, मींस पीएच C H two C L, ये होगा क्लोराइड। देखते जाना जरा, P H C H two C L Finkelstein कराओगे तभी तो P H C H two I बनेगा। अच्छा ये बताना, ये पी एच ओ एच और C H three M G B R, बेटा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की ज़ेरेविटनॉफ रिएक्शन, क्या ये बेस की तरह काम करेगा और फिनॉल में एच प्लस होता है, इसका मतलब मीथेन बन जाएगा ये ज़ेरेविटनॉफ रिएक्शंस, दिख रहा है? हम्म, अगला बताना जरा, इधर की कहानी इधर से खत्म हो गई, ये खत्म हो गई, ये खत्म हो गई, ओ भाई सब, ओ भाई सब, ठीक है, सही है, ठीक है। चलो अब देखना जरा, हम्म, यही वाला ले लेते हैं। चलो इधर से शुरू करते हैं। जब तुम इसका हाइड्रोलिसिस कराओगे, ध्यान से सुनना, जब तुम हाइड्रोलिसिस कराओगे किसका, इसका हाइड्रोलिसिस कराओगे तो हाइड्रोलिसिस में भी वैसे ही करना जैसे एच आई वाला किया था, ठीक है, ये तो आप समझ गए ना, ये अब मैं हटा देता हूं। जब तुम इसका हाइड्रोलिसिस करोगे तो क्या होगा, देखो ये लोन पेयर तो रेजोनेंस में है, ये बॉन्ड टूटेगा, यहां एच और यहां OH दे दो, यही करते हो आप हाइड्रोलिसिस में भी, है ना। तो बी तुम्हारा क्या आ गया, फिनॉल, वो तो तुम्हें पहले से ही दे रखा है, देखो बी तो तुम्हें वहीं से दे रखा था फिनॉल। एच क्या आएगा, P H C H two O H, ध्यान से देखना, एच तुम्हारा क्या आएगा, एच आएगा P H C H two O H, ये एच आया तुम्हारा। अब एच का तुम S O C L two कराओ, यही बनेगा, बिल्कुल सही है। क्यों, OH हटाकर Cl लगा दो, क्लियर, समझ रहे हो ना बात को? हाँ एकदम मस्त चल रहा है मामला। पीडीसी क्या होता है बताओ, पीडीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? पोस्ट डेटेड चेक <laughs> नहीं भाई, पायरिडीनियम डाइक्रोमेट होता है। कैसे पागल लोग भाई, पायरिडीनियम डाइक्रोमेट। तो P H C H two O H PDC mild oxidising agent है। माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करता है, C H two O H को सी एच ओ में कन्वर्ट करता है, मतलब एल्कोहल से एल्डिहाइड बनाता है। क्लियर। ये है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये सी एच टू ओ एच को बेटा सी ओ एच में कन्वर्ट करता है, तो जे हो गया तुम्हारा पी एच सी ओ एच। बात समझ में आई थोड़ी? ये है तुम्हारा क्या, पीडीसी, और ये है तुम्हारा के एम एन ओ फोर, स्ट्रॉन्ग और ये माइल्ड। अब देखना जरा, बेंजाल्डिहाइड हो गया ये, आई क्या हो गया, बेंजाल्डिहाइड। बेंजाल्डिहाइड का सी एच ओ क्या होता है, माइनस एम। देखो ये क्या था तुम्हारा, ये था बेटा प्लस एम, ये क्या है तुम्हारा माइनस एम। माइनस एम क्या होता है, meta director. B R two F E मतलब क्या देगा, बी आर प्लस, और ये है आपका meta director, meta directing group लगा हुआ है ये सी एच ओ, तो ये बनेगा मेटा ब्रोमो बेंजल्डिहाइड। ये तो क्लियर है आपको, मेटा पर बी आर लगेगा, क्लियर। अब आ जाओ इधर, जे बन गया ये, जे वाला ये, बी वाला क्या था, फिनॉल, यहां भी और वहां भी लिखा है ना, ये था तुम्हारा फिनॉल पी एच ओ एच। एस्टेरिफिकेशन, देखो जरा, एसिडिक मीडियम में एल्कोहल और एसिड क्या करोगे, एल्कोहल से या फिनॉल से एच ले लो और यहां से ले लो OH। क्या करोगे? वाटर निकाल दोगे, के बन जाएगा pH C double bond O O PH। देखना जरा ध्यान से, pH C double bond O O PH, यही आएगा। अब ऐसा क्या करें कि H और B बन जाए। H क्या है? ये रहा, ध्यान से देखना, H क्या है? PH C H two O H, और B क्या है? PHOH, ऐसा है। तो ऐसा क्या करें कि ये दो चीजें बन जाएं, बताओ जरा। ये एस्टर है और ये बनना है, देखो जरा ध्यान से, मैं इसका, मैं इसका LAH करवा दूं। देखो अगर मैं LAH करवाऊंगा तो ये पहले टूटेगा और ये पाई बॉन्ड भी टूटता है, तो PH C H two O H और PHOH, मतलब लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड तुम्हारा L होना चाहिए। क्यों? एस्टर को SBH reduce नहीं करता है। ठीक है, समझ गए कहानी? क्या बात है, मजा आ गया एकदम झमाझम, अच्छा लगता है एकदम, है ना Pankaj Sir स्पेशल में। देखो और कुछ दिख रहा है, मतलब और कुछ छूट तो नहीं गया, बस ये देख लो। ये हो गया, H वाला हो गया, C वाला हो गया, J हो गया, M हो गया, I हो गया, B हो गया, K हो गया, L हो गया, H हो गया, B हो गया, E हो गया, N हो गया, B हो गया, D हो गया, F हो गया, G हो गया, है ना, सारे ही हो गए, समझ रहे हो? ये कहानी थी। तो बस आज के लिए इतना ही। ईथर में क्या-क्या पढ़ा एक बार हम देख लेते हैं, ठीक, आपको थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाएगा। बहुत रिएक्शन पड़ी भाई। सबसे पहले बहुत बड़ा वाला welcome हुआ आपका, क्या बात है सर। डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल किया हमने, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल की मैकेनिज्म, विलियमसन ईथर सिंथेसिस कब क्या करना है ये आपको पता होना चाहिए। 1 degree 2 degree S N two, 3 degree E two, ठीक है, ये वाली कहानी एग्जाम्पल समझा दिया। कौन कौन से आप आर एक्स नहीं ले सकते हो, कुछ प्रैक्टिस हुई यहाँ और प्रैक्टिस हुई, पर एसिड वाली रिएक्शन बताई मैंने, ठीक है। हेलोहाइड्रिन से भी आप पर एसिड वो बना सकते हो, आ, क्या कहते हैं, इपॉक्सी, है ना। एच एक्स वाली मैकेनिज्म ध्यान रखना, कब एस एन वन और कब S N two, 1 degree 2 degree normal वाले तो S N two, otherwise S N one, ठीक है। आगे देखो, ये मैंने आपको एग्जांपल समझाया। एनहाइड्रस में ऑलवेज एस एन टू, यहाँ कार्बोकेटाइन का मैटर ही नहीं है, कुछ भी मतलब नहीं है ना। एनहाइड्रस लिखा ऑलवेज एस एन टू, वही क्वेश्चन कर रहे थे अपन, ठीक है। हाइड्रोलिसिस ऑफ ईथर कब होता है कब नहीं होता है। नॉर्मल ईथर बेसिक मीडियम में नहीं होते, लेकिन इपॉक्साइड बेसिक मीडियम में हो जाते हैं ना। चाहो तो यहां लिख दूं, three membered, three membered membered, सही लिखा है, हाँ, and four membered cyclic ether, cyclic ether hydrolyses In BM also, basic medium also, है ना। एसिडिक में तो करते ही हैं, बेसिक में भी हो जाते हैं ये, ठीक। ये आपको बताया मैंने, देखो हाइड्रोलिसिस में मैकेनिज्म क्या लगती है, R one R two one degree है तो S N two, otherwise S N one, है ना। इसके एग्जाम्पल क्वेश्चन वगैरह सारे कर लिए अपन ने, है ना। इसके और भी आइसोटोप इफेक्ट आ गया तो भी ये हो जाएगा, है ना। डायरेक्ट मेथड ध्यान रखना, क्यों? आइसोटोप वाला यूजुअली आपको ही दिखेगा, मतलब आइसोटोप वाला तो सिर्फ ऐसा दिखेगा कि एडवांस की बातें होंगी, है ना। जेईई मेन और नीट वालों के लिए ज्यादा टेंशन नहीं लेनी, बस बॉन्ड तोड़ना है तुम्हें तो, जैसा मैंने डायरेक्ट बताया है ना, जैसे ये वाला डायरेक्ट बताने वाले तरीके से। इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन करी, पीसीएल फाइव करी, रिंग ओपनिंग सीखी हमने, कब क्या करना है, ठीक है, उसके एग्जाम्पल बताए मैंने आपको, ठीक। कई सारे और क्वेश्चन किए, और क्वेश्चन किए, और, और क्वेश्चन किए, है ना, और ज्यादा क्वेश्चन किए, और ही ज्यादा क्वेश्चन किए, और लास्ट में तो भाई साहब एकदम मजा बाँध दिया, ठीक। और एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट जो रह गई है वो छूट गई, क्या छूट गई पता है क्या? आप लोग यहाँ तक आए और ये बात मुझे बहुत दिनों से कहनी थी, सोच रहा था कि पहले लेटर लिख दूँ, लेकिन अब मैं लिख ही देता हूँ, है ना। सभी लोगों को बहुत बड़ा वाला thank you यहाँ तक आने के लिए और हमसे ईथर पढ़ने के लिए। बढ़िया तरीके से रिवाइज करना, सारी चीजें अच्छे से करना, रिएक्शंस एक एक इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं ईथर की, कोई भी रिएक्शन आपको छोड़नी नहीं है, डायरेक्ट तरीके बताएँ वो भी करना है, ठीक है। सारी रिएक्शन आपकी इंपॉर्टेंट है ईथर में, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।